Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Vesatile mage और स्कूल ऑफ मैजिक चैप्टर 2641 से 2660। लिटिल ब्लू कुन ने अचानक अपने शरीर को घुमाया और झाओ मान्यन को उनकी स्थिति की याद दिलाई। झाओ मान्यन ने अपने चारों ओर देखा और अनगिनत काली आकृतियां स्वतंत्र रूप से घूमती देखीं। उनके भयावह दांत अंधेरे में चमक रहे थे। वहां भागने की कोई जगह नहीं है। झाओ मान्यन का चेहरा काला पड़ गया। उसे बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं मिला। वे एक गतिरोध पर पहुंच गए थे। उस रास्ते झाओ मान्यन के पास लिटिल ब्लू कुन को गहराई तक जाने के लिए कहने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। उनके नीचे केवल पत्थर था, लेकिन उसके आर पार कटी हुई अनियमित दरारें थीं। कुछ गलियों जितने छोटे थे, जबकि अन्य घाटियों जितने बड़े थे। झाओ मान्यन के पास जाने के लिए और कोई जगह नहीं थी। वह केवल दरारों में ही छुप सकता था। झाओ मान्यन को आश्चर्य हुआ जब उन्होंने देखा कि दरारें आपस में जुड़ी हुई थीं। यह एक जटिल भूल भुलैया की तरह था और इसने उसे और लिटिल ब्लू कुन को शार्कमैन से छुटकारा पाने की अनुमति दी। कुछ हिस्से बेहद संकरे थे, जिससे बड़े शार्कमैन जानवर बाहर फंसे रह गए। शार्कमैन बीस्ट्स द्वारा उनका पीछा करना बंद करने के बाद झाओ मन्यन बहुत कम दबाव में थे। अजीब बात है, वहां इतना उजाला क्यों है? क्या यह अंधेरा नहीं होना चाहिए? झाओ मान्यन हैरान था। वे दरारों में गहराई तक तैर गए और उन्हें अपने सामने तेज गर्मी महसूस हुई। झाओ मान्यन ने अपने नीचे देखा और नीचे से एक लाल रोशनी फैलती हुई देखी, जैसे सूरज की रोशनी क्षितिज पर डूब रही हो। झील के तल में लगभग ऊपर शहर के आकार का एक बड़ा गड्ढा था। शानदार रोशनी उसके चारों ओर अंडाकार पर्दे की तरह लिपटी हुई थी। झाओ मन्यन ऊपर पत्थर की दरार से नीचे आए और यह देखकर चौंक गए कि उनके आसपास पानी नहीं था। वास्तव में उद्घाटन के ऊपर की दरारें उनके ऊपर उड़ती हुई एक तैरती हुई झील की तरह थीं। उसका पानी दरारों से बह रहा था। वे जमीन पर गोता लगाते हुए भूरे रंग के उड़ने वाले ड्रैगन की तरह लग रहे थे। हालांकि झरने रंगीन धुंध में बदल गए और जल्द ही ऊपर की दरारों में लौट आए। झाओ मान्यन ने सबसे पहले जो प्रकाश देखा था वह उन धुंध के अपवर्तन द्वारा उत्पन्न हुआ था। अरे बकवास, क्या मैं किसी वर्महोल में गिर गया जिसने मुझे अंतरिक्ष में भेज दिया? झाओ मान्यन सदमे में डूब गया। यह नजारा बिल्कुल चौंकाने वाला था। यह एक अंधेरे ब्रह्मांड में घूमते हुए चिलचिलाती धूप में ठोकर खाने जैसा था। यहां तक कि सबसे बड़ा प्राणी भी उसकी तुलना में धूल के कण जितना छोटा था। बूढ़े झाओ, दौड़ना बंद करो, हमारे पास वापस आओ, हमें कुछ जरूरी काम करना है। आकाश की कौम से अचानक आवाज आई। झाओ मान्यन ने अंततः अपने विचार एकत्र किए और हैरान चेहरे के साथ डिवाइस को देखा। झील में संचार उपकरण काम नहीं कर रहा था। यह अब क्यों काम करेगा? क्या यह चुंबकीय क्षेत्र के कारण था? इसका कोई मतलब नहीं था। मुझे लगता है कि मैं खो गया हूं। क्या आप आकर मुझे ले जा सकते हैं? झाओ मान्यन को पूछना पड़ा। आप अपने चारों ओर क्या देख सकते हैं?
एक सूरज। सूरज मेरे चोदू राजा, तुम्हारे घटिया चुटकुलों से बहुत हो गया, आकाश ने उसे डांटा। मैं मज़ाक नहीं कर रहा हूँ। यहाँ सचमुच बहुत बड़ा सूरज है। यह बहुत बड़ा है। यह भी आग उगल रहा है, झाओ मान्यन ने ज़ोर दिया। पवित्र बकवास, तुम्हें पृथ्वी स्त्री के सर मिल गया, आकाश चिल्लाया। क्या पृथ्वी पिस्टल? यह इतना बड़ा कैसे है? हिलना मत, हम तुरंत वहाँ पहुँचेंगे, आकाश चिल्लाया। जल्दी करो, मुझे डर लग रहा है। अजीब बात यह थी कि झाओ मनियन के उपकरण में अर्थ पिस्टल मिलने से पहले कोई सिग्नल नहीं था। उसका बिल्ला पूरी तरह से काला हो गया था। लेकिन अब सिग्नल मज़बूत और स्पष्ट था। आकाश बैच के माध्यम से झाओ मान्यन के स्थान का भी पता लगा सकता है। वे यह नहीं बता सके कि भूमिगत सिग्नल क्यों था। आकाश को भी सच जानने की जहमत नहीं उठानी पड़ी। उसने बस संकेतों का अनुसरण करते हुए दरारों में प्रवेश किया। कई शार्कमैन दरारों में घूम रहे थे। चट्टाने, गड्ढे और खड्डे छिपने के लिए बिल्कुल उपयुक्त थे। समूह जिनक्सिया के मानसिक तत्व के साथ शार्कमैन से बचने और उनके पीछे छिपने में सक्षम था। जब तक वे दरारों तक पहुँचे, सिग्नल खत्म हो चुका था। उन्होंने बस वही किया जो झाओ मनियन ने उन्हें बताया और गहराई से काम किया। आखिरकार वे उस गहराई तक पहुँच गए जहाँ पानी को लाल बत्ती द्वारा रोका जा रहा था। आकाश को दूसरी तरफ़ एक छोटा सा नीला बिंदु तैरता हुआ दिखाई दिया। उसे इस बारे में बिल्कुल भी पता नहीं था कि उसे क्या करना है। वहाँ बूढ़ा झाओ है, आकाश ने बिंदु की ओर इशारा किया। अर्थ पिस्टल का स्थान काफ़ी आश्चर्यजनक था। पूरी जगह अवास्तविक लग रही थी, क्योंकि हर चीज़ धधकती हुई लाल थी। उन्हें भी बहुत कम महसूस हुआ, मानो वे किसी भी क्षण पिघल जाएँगे। आखिरकार आप लोग यहाँ हैं। मैंने लगभग सोच लिया था कि मैं नर्क में हूँ, झाओ मान्यन को राहत में रोने का मन हुआ। इस जगह ने दुनिया के बारे में उनकी समझ को पूरी तरह से पलट दिया था। उनमें जो कुछ वे देख रहे थे, उसे अस्वीकार करने की तीव्र इच्छा थी। ऐसा महसूस हुआ जैसे वे जो कुछ भी जानते थे, वह उनके सामने का दृश्य निकल रहा था। आकाश ने कॉम पर लिंगलिंग को बताया, यह उस अर्थ पिस्टल से बहुत अलग है जिसे हमने रेगिस्तान में देखा था। रेगिस्तान में पृथ्वी पिस्टल खत्म हो रहा था, लेकिन यह अभी भी ऊर्जा से भरा हुआ है, निःसंदेह वे भिन्न हैं। शार्कमैन ठंडे खून वाले होते हैं और वे पृथ्वी पिस्टल की गर्मी सहन नहीं कर सकते। वे केवल इसके ऊपर की दरारों में ही रह सकते हैं। यह सच है। मुझे यहाँ एक भी शार्कमैन नहीं दिख रहा है, आकाश ने पुष्टि की। क्या हम इस चीज़ को वापस भी ला सकते हैं? म्यूबाई ने व्यंग्यपूर्वक पूछा। मैं मुश्किल होने जा रहा हूँ। हम कोई उपकरण नहीं लाए। हम केवल स्थान चिन्हित कर सकते हैं और सेना को उस पर कब्जा करने दे सकते हैं, आकाश ने आह भरी। वे स्पष्ट रूप से पृथ्वी ज्वाला पिस्तौल को हिला नहीं सके। इसकी सतह पर लगी आग की लपटों से छुटकारा पाने, इसका तापमान कम करने और इसके मूल भाग को पुनः प्राप्त करने के लिए पेशेवरों के एक समूह की आवश्यकता होगी। शार्कमैन पहले से ही जानते हैं कि हम यहाँ हैं और वे अर्थ फ्लेम पिस्टल पर भी नज़र रख रहे हैं। जब तक सेना आएगी, तब तक इस स्थान पर शार्कमैन द्वारा भारी सुरक्षा की जाएगी। उन्हें अर्थ पिस्टल के लिए शार्कमैन से लड़ना होगा। मुझे नहीं लगता कि यह जोखिम उठाने लायक है, जियांग शाओक्सू ने अपना सिर हिलाया। वह ठीक कह रही है।
किसी भी तरह आप अर्थ पिस्टल नहीं लेंगे। गुआन सोंगड़ी, जो पूरी यात्रा में कायर रहा था, अचानक बोला। वह ऐसे उनका पीछा कर रहा था जैसे वह पारदर्शी हो, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति अब बदल गई थी। वह अजीब सी मुस्कुराहट दिखा रहा था। आकाश ने शांति से उस आदमी को देखा। मेरे लोग स्थिति में हैं। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की ओर से हमारे लिए अर्थ फ्लेम पिस्टल ढूँढने के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, गुआन सोंगड़ी ने कहा। उत्तरी पवित्र भालू। वे क्या हैं? आकाश ने नम्रतापूर्वक पूछा। जियांग शाओक्सू और झाओ मान्यान के चेहरे अब गंभीर हो गए थे। उनके हाव भाव से यह स्पष्ट था कि उत्तरी पवित्र भालू उपद्रवी लोगों का एक समूह था। वे उत्तरी यूरोप के भाड़े के सैनिकों का एक समूह हैं। उनका प्रभाव इतना प्रबल है कि कुछ देशों को प्रभावित कर सकता है। कई देश उन्हें अपना गंदा काम करने के लिए नियुक्त करते हैं, जिनक्सिया ने बताया। उसने संगठन के बारे में पहले भी सुना था। उत्तरी पवित्र भालू मुख्य रूप से उत्तरी यूरोप में सक्रिय थे। उनके लिए पूर्व की ओर इतनी दूर यात्रा करना अजीब था। ऐसा लग रहा था जैसे वे लान्यांग अर्थ कोर के अस्तित्व के बारे में लंबे समय से जानते थे। लिंगलिंग ने अपने संचार उपकरणों के माध्यम से स्थिति को सुनने के बाद कहा, आकाश, जिस ग्राहक ने गुआन सोंगड़ी को बचाने के लिए हमें काम पर रखा था, वह उत्तरी पवित्र भालू से है। ऐसा लग रहा था जैसे उत्तरी पवित्र भालू लैन्यांग अर्थ कोर की तलाश में थे। हालाँकि गुआन सोंगड़ी, जिन्हें शहर का पता लगाने के लिए यहाँ भेजा गया था, ने अपनी ऊर्जा खर्च कर ली थी और शार्कमैन के शिकार खेल में फंस गए थे। गुआन सोंगड़ी को लैन्यांग अर्थ कोर का प्रवेश द्वार मिल गया था, लेकिन उन्हें अर्थ फ्लेम पिस्टल नहीं मिला था। आकाश और उसका दल लैन्यांग अर्थ कोर में गहराई तक जा रहा था, इसलिए वह आसानी से साथ चला गया और स्थिति के बारे में अपने समूह को लगातार अपडेट करता रहा। कोई आश्चर्य नहीं कि हमारे संचार उपकरण अब काम कर रहे हैं। उसके पास एक सैन्य ग्रेड उपकरण होना चाहिए। जियांग शाओक्सू ने गुआन सोंगड़ी की कलाई पर बंधी एक घड़ी की ओर इशारा किया जो मंद चमक रही थी। रहस्यमय पंखों की खोज के बाद गुआन सोंगड़ी ने उत्तरी पवित्र भालू को एक संदेश भेजा था। उत्तरी पवित्र भालू के लोगों को अपने रास्ते पर जाना था। वे बहुत जल्द यहाँ होंगे। आकाश, उसने हमें खड़ा करने की हिम्मत कैसे की? चलो उसे शार्क को खिला दें, झाओ मान्यन ने गुर्राया। एक, आकाश ने सिर हिलाया। वह बिल्कुल भी नाराज़ नहीं लग रहे थे। हमारे पास अर्थ फ्लेम पिस्टल को ले जाने का कोई साधन नहीं है। अगर वे इसे ले भी लें तो कोई बात नहीं। गुआन सोंगड़ी, आपके अपने आदमियों के साथ चले जाने पर हमारा काम पूरा हो जाएगा। आपको अभी भी हमें भुगतान करना होगा। क्या तुम समझ रहे हो? आकाश ने शांति से कहा। गुआन सोंगड़ी चौंका। वे अर्थ फ्लेम पिस्टल को इतनी आसानी से क्यों छोड़ रहे थे? अपने साथियों के आने के बाद उसने इन लोगों से लड़ने के लिए खुद को पहले से ही तैयार कर लिया था। वे वही हैं जिन्होंने तुम्हें काम पर रखा है। आप अपने ग्राहक से पैसे मांग सकते हैं। जब तक मैं जीवित हूं आपने अपना काम किया है, लेकिन क्या आप वास्तव में अर्थ फ्लेम पिस्तौल को हमारे लिए छोड़ने जा रहे हैं? गुआन सोंगड़ी को आकाश पर विश्वास करने में परेशानी हो रही थी। गुआन सोंगड़ी को पता था कि आकाश और उसकी टीम कितनी मज़बूत थी। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स को संख्या में बढ़त के कारण केवल एक ही मौका मिला। हम यहाँ केवल टोटेम जानवर के लिए आए थे। अर्थ फ्लेम पिस्टल एक अप्रत्याशित खोज है। यदि आप लाभ का एक हिस्सा हमारे साथ साझा करना चाहें तो मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। हम आपके साथ सहयोग कर सकते हैं और शार्कमैन को बाहर निकालने में आपकी मदद कर सकते हैं, आकाश ने प्रस्ताव रखा। ठीक है।
गुआन सोंगड़ी को नहीं पता था कि क्या कहना है। आकाश के बदले हुए रवैये से वह आश्चर्यचकित था। उसने आकाश पर वापस आने के लिए इस क्षण का इंतजार किया था, फिर भी उसके पास अब ऐसा करने का कोई कारण नहीं था। जब वे बात कर रहे थे तो उनके ऊपर की दरारों से कई आकृतियां अंदर आईं। उनकी खेती स्पष्ट रूप से प्रभावशाली थी, जिससे पता चलता था कि वे अन्य देशों द्वारा दिए गए कठिन काम करने में सक्षम क्यों थे। वे एक शक्तिशाली संगठन थे। लोगों ने हल्के कवच पहने हुए थे और उनकी छाती पर एक चमकीले सुनहरे भालू का प्रतीक था। ऐसा महसूस हुआ मानो भालू पृथ्वी ज्वाला पिस्टल की चमकदार रोशनी के तहत किसी भी क्षण उनकी छाती से बाहर निकल जाएगा। सुनहरे बालों वाला अबुल की आदमी समूह का नेतृत्व कर रहा था। उसके बाल और दाढ़ी घने और झबरा थे, जो उसके चेहरे की विशेषताओं को छिपा रहे थे। उसकी नाक का आकार सामान्य व्यक्ति से दोगुना था, जिस पर बहुत सारे ब्लैकहेड्स थे। यदि वह अपने कंधों पर भूरे रंग का कोट लपेटता तो वह अपने पिछले पैरों पर खड़े एक खूंखार भालू की तरह दिखता। उसके ठीक बगल में एक और आदमी खड़ा था जिसके बाल सांता क्लॉस जैसे थे। उसके बाल गंदे सुनहरे थे। उसने जो चमकदार सुनहरा कवच पहना हुआ था, उसमें वह पूरी तरह से एक सुनहरे भालू जैसा लग रहा था। वे दोनों स्पष्ट रूप से भाई थे, देखने और महसूस करने में एक जैसे थे। वे पवित्र भालू भाई हैं। जब वे छोटे थे तब उन्होंने नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की स्थापना की। यह संगठन उत्तरी यूरोप में बहुत तेजी से विकसित हुआ। इसने क्षेत्र में हंटर समूहों पर आसानी से कब्जा कर लिया। जिनक्सिया ने पहले भाइयों के बारे में सुना था और उन्हें देखने के बाद आसानी से अनुमान लगाया कि वे कौन थे। कितना आश्चर्य है, मुझे उम्मीद नहीं थी कि एक दिन हमें लूट लिया जाएगा। ये दोनों बहुत मजबूत हैं, उनके साथ दूसरों का तो जिक्र ही मत कीजिए, झाओ मन्यन ने खुलकर आह भरी। खजाना खोजने में उन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ी, लेकिन आखिर में वे उस पर दावा नहीं कर सके। इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता। हम फैनक्सियू पर्वत से ज्यादा दूर नहीं हैं। हम अभी भी बैकअप के लिए कॉल कर सकते हैं, जियांग शाओक्सू ने फुसफुसाते हुए कहा। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स ने बहुत सारे आदमी भेजे थे। भले ही वे फैनक्सियू पर्वत से अधिक प्रसिद्ध थे, फैनक्सियू पर्वत में कई शक्तिशाली जादूगर भी थे। अगर आकाश और म्यू निंगजू दोनों भाइयों को संभालने में सक्षम होते तो उनके पास जीतने का अच्छा मौका होता। इसके अलावा उन्हें जीतना जरूरी नहीं था। वे चीनी क्षेत्र में थे। सेना के आने तक उन्हें बस रुकना था। देश के संसाधनों को चुराने की कोशिश के लिए नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स को फांसी दी जाएगी। अनावश्यक बलिदान की कोई आवश्यकता नहीं है। इन लोगों से निपटना आसान नहीं है, आकाश ने जियांग शॉक्सू के सुझाव से असहमति जताते हुए अपना सिर हिलाया। जियांग शाओक्सू कुछ कहना चाहती थी, लेकिन जिनक्सिया ने चुप रहने को कहते हुए अपना सिर हिला दिया। वे उत्तरी पवित्र भालुओं के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहते थे। पार्थेनन मंदिर का एक बार उनके साथ संघर्ष हो गया था। अंत में जजमेंट हॉल द्वारा भेजी गई सेना को भारी नुकसान उठाना पड़ा। पार्थेनन मंदिर ने इसमें शामिल उत्तरी यूरोप के कुछ देशों से स्पष्टीकरण की मांग की, लेकिन देशों ने इस घटना पर पूरी तरह से आंखें मूंद लीं। उत्तरी यूरोप के अंदरूनी लोग जानते थे कि उत्तरी पवित्र भालू कमोबेश वहां के कई देशों की सेना थे।
वे डाकुओं और भाड़े के सैनिकों की तरह नीच नहीं थे, लेकिन जब बड़े हित शामिल होते थे तो वे क्रूर और निर्दयी होते थे। परिणामस्वरूप वहां के देशों के सैन्य न्यायाधिकरणों ने स्वाभाविक रूप से उनके कार्यों की अनदेखी कर दी थी। आकाश के दल की संख्या कम थी और वे इस समय शार्कमैन के क्षेत्र में थे। उत्तरी पवित्र भालू से लड़ना व्यर्थ था। आप इसका हिस्सा चाहते हैं, भूरे लाल बालों वाले आदमी ने दोहराया। हम इसे व्यर्थ नहीं लेंगे। हम शार्कमैन के मामले में आपकी मदद करेंगे, आकाश ने प्रस्ताव रखा। हाँ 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 हमें विश्वास है कि हम स्वयं शार्कमैन से निपट सकते हैं। हमारे लिए अर्थ फ्लेम पिस्टल ढूंढने के लिए धन्यवाद। मैं सच्चे दिल से आपका आभार व्यक्त करूंगा, उस व्यक्ति ने उन्हें प्रणाम करते हुए कहा। क्या बिल्ली है? उसका अर्थ क्या है? तो क्या मैं तुम्हें मार सकता हूं और फिर तुम्हारी कब्र के सामने जॉस पेपर जला सकता हूं? झाओ मान्यन ने गुर्राया। वह इतनी आसानी से लूट छोड़ने को तैयार नहीं था। तब मुझे लगता है कि हमें इसे कठिन तरीके से करना होगा, गंदे सुनहरे बालों वाले व्यक्ति ने ठंडी आंखों से कहा। मुबाई ने आगे बढ़कर झाओ मनियन को रोका। बूढ़े झाओ, इसे भूल जाओ, ये लोग तैयार होकर आए थे। वे अर्थ फ्लेम पिस्टल को पुनः प्राप्त करने के लिए आवश्यक उपकरण भी लाएं। हमें उनके खिलाफ कोई मौका नहीं मिलेगा। हम जिस चीज के लिए आए थे वह हमें पहले ही मिल चुका है। आइए मान लें कि हमने पृथ्वी की ज्वाला नहीं देखी। स्त्री के सर, यदि आपके पास कोई अन्य विचार है तो हम आपके साथ खेलने के लिए यहीं हैं। हालांकि आपको कुछ भी करने से पहले दो बार सोचना चाहिए। हमें अपने हाथ गंदे करने में कोई आपत्ति नहीं है। सुनहरे बालों वाले आदमी ने घोषणा की। क्या आपको लगता है कि मैं इसे इतनी आसानी से छोड़ दूंगा? आकाश ने उस आदमी की ओर घूर कर देखा। आप बहुत मजबूत लग रहे हैं। आप मेरे प्रतिद्वंद्वी बनने के योग्य हैं। सुनहरे बालों वाला वह आदमी लड़ने के लिए तैयार था। आप ग्राहक हैं। अब जब मैं उसे जीवित तुम्हारे पास वापस ले आया हूं तो तुम्हें पहले मुझे भुगतान करना चाहिए। आप उसके बारे में मत भूलिए। आकाश ने उस आदमी की ओर नौकरी का पत्र फेंका। वह आदमी अपने जादू का उपयोग करने के लिए तैयार था। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह आदमी इसके बदले इनाम मांगेगा। हाँ हाँ हाँ, आप चिंता न करें, उत्तरी पवित्र भालू अपने वादे निभाते हैं। इसमें कहा गया है कि उस आदमी को शहर से बाहर लाने के बजाय उसे मेरे पास जीवित वापस लाओ। तुमने काम पूरा कर लिया है, इसलिए मैं वापस आते ही तुम्हें भुगतान कर दूंगा। वह आदमी हंसा। वह आकाश की हरकतों से खुश था। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स का नेता आकाश के साथ खेलने को तैयार था। उसने पत्र सावधानी से रख दिया। जब आकाश ने उस आदमी को पत्र रखते हुए देखा तो वह तुरंत चला गया। उत्तरी पवित्र भालू के नेता मुस्कुराए। उसने सोचा कि वे उत्तरी पवित्र भालुओं को चुनौती देने के बारे में गंभीर थे, लेकिन अंत में वे केवल कायर थे। आकाश और उसका दल अब और नहीं रुका और मुड़कर चला गया। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स ने अपनी सतर्कता कम नहीं की, जिससे यह सुनिश्चित हो गया कि आकाश और अन्य लोग चले गए। फिर उन्होंने एक जादुई बैरियर स्थापित किया और काम पर चले गए। उनके पास पेशेवरों की एक टीम थी जो अर्थ फ्लेम पिस्टल को संभालने के काम में कुशल थे। वे जानते थे कि इसकी सतह पर आग की लपटों से कैसे छुटकारा पाया जाए और अर्थ फ्लेम पिस्टल को नुकसान पहुंचाए बिना उसके मूल भाग को कैसे बाहर निकाला जाए। यहां तक कि चीनी सेना भी उनके कौशल की बराबरी नहीं कर सकती थी। अर्थ पिस्टल्स को पुनः प्राप्त करने में उनके पास स्पष्ट रूप से कौशल और प्रौद्योगिकी का लाभ था।
उनके मालिक ने चुपचाप अपने आदमियों को देखा जब वे अर्थ फ्लेम पिस्तौल को मौलिक क्रिस्टल से बने एक बॉक्स में रख रहे थे। वह अपनी खुशी ज़ाहिर करने से खुद को नहीं रोक सका। मुझे नहीं लगता कि उन्हें जाने देना उचित था। एक बार जब उन्होंने खबर फैला दी तो हमें देश छोड़ने में परेशानी होगी, उपनेता यांगेल ने चुपचाप कहा। टीवी ने पहले ही अपने बाहर के लोगों को शहर से बाहर आने वाले हर सिग्नल को जाम करने का संकेत भेज दिया है। वे फ़िलहाल किसी से संपर्क नहीं कर पाएँगे। एक बार जब वे ऐसी जगह पहुँच जाएँगे जो जैमर की सीमा से बाहर है तो हम अर्थ फ्लेम पिस्टल के साथ बहुत पहले ही गायब हो जाएँगे। हम अपने भागने के रास्ते पर कायम रहेंगे, भले ही उनका। पूरी सेना हमें रोकने के लिए आई, वे हमें रोक नहीं पाएँगे, नेता कुनॉय ने व्यंग्यपूर्वक कहा। आप ठीक कह रहे हैं। यदि हमने उन पर बहुत अधिक समय बर्बाद किया तो शार्कमैन पूरे शहर को सील कर देंगे, जिससे हमारे लिए निकलना मुश्किल हो जाएगा। इसमें कितना समय लगेगा? मैं उन दुष्ट प्राणियों के जाल में नहीं फंसना चाहता, यंगेल ने एक क्षण बाद सिर हिलाया। पेशेवरों का प्रभारी व्यक्ति एक एशियाई था, लेकिन उसके बोलने और काम करने के तरीके से पता चलता है कि वह लंबे समय से उत्तरी यूरोप की जीवनशैली का आदी हो चुका था। उसने गुआन सोंगड़ी पर नज़र डाली। गुआन सोंगड़ी उनके भतीजे थे। उसे सुराग ढूँढने के लिए यहाँ भेजा गया था और उसने लगभग खुद को मार डाला। हर किसी को आश्चर्यचकित करते हुए वह एक अर्थ फ्लेम पिस्तौल की खोज करने में सक्षम हुआ। अधिकतम पांच मिनट। बॉस, आपको पहले एक सुरक्षित रास्ता साफ करना चाहिए, गुआन मिंगजोंग ने कहा। अच्छे से। एक बार जब उद्देश्य को सुरक्षित रूप से हमारे क्षेत्र में वापस लाया जाता है तो आप दोनों अपना इनाम अर्जित करेंगे। यंगेल दिल से सहमत हुए। आकाश और उसका दल पाइप के माध्यम से चले गए। भूमिगत झील शार्कमैन से भरी हुई थी, इसलिए जिस रास्ते से वे आए थे, उसी रास्ते से वापस जाना असंभव था। हालाँकि वे पेयजल पाइपों को वापस पेयजल संयंत्र तक ले जा सकते थे। एक बार जब वे लिंगलिंग के साथ फिर से एकत्र हुए तो उन्हें बताया गया कि उनके संचार उपकरणों ने काम करना बंद कर दिया है। सिग्नल पाने के लिए उन्हें कम से कम सौ किलोमीटर दूर जाना होगा। आकाश फैनक्स्यू माउंटेन से बैकअप मांगने में अभी देर नहीं हुई है, जियांग शाओक्सू ने तुरंत कहा। एक अर्थ पिस्टल एक राष्ट्र के लिए बेहद मूल्यवान था। यह उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि कई मुख्यालय शहर कम शारीरिक तापमान रोग के खिलाफ संघर्ष कर रहे थे। जियांग शाओक्सू यूरोपीय लोगों को पृथ्वी पिस्टल से दूर जाने देने के लिए तैयार नहीं था। हाँ, कब से हम अपना गुस्सा निगल पा रहे हैं? झाओ मान्यन बड़बड़ाया। वे उत्तरी पवित्र भालू से नहीं डरते थे। यह कहना मुश्किल था कि आखिर में कौन सा पक्ष जीतेगा। उन लोगों को अंदाजा नहीं था कि आकाश की टीम कितनी मज़बूत है। अगर हम उनसे पृथ्वी पिस्टल के करीब लड़े, भले ही हम उन्हें हरा दें, फिर भी हम शार्कमैन से घिरे रहेंगे। इससे हमारा क्या भला होने वाला था? आकाश ने उत्तर दिया। लेकिन उन्हें मुफ़्त में अर्थ पिस्टल देने से बेहतर कुछ भी नहीं है। यदि हम इसे नहीं ले सकते तो उन्हें भी यह नहीं मिल रहा है। झाओ मान्यन ने ज़ोर दिया। परेशान क्यों होना? क्या अर्थ पिस्टल प्राप्त करने के बाद उन्हें लूटना बेहतर नहीं है? आकाश मुस्कुराया। आप उत्तरी पवित्र भालू को लूटने की योजना बना रहे हैं?
बिल्कुल, आकाश ने बुद्धिमानी से सिर हिलाया। उनके पास अर्थ पिस्टल की कटाई के लिए उपकरण नहीं थे। यदि उत्तरी पवित्र भालू नहीं आए होते तो संभव था अर्थ पिस्टल शार्कमैन के हाथों में समाप्त हो गया होता। इसके बदले उत्तरी पवित्र भालू उन पर बहुत बड़ा उपकार कर रहे थे। आकाश, मैं तुम्हारी बातों से सहमत नहीं हूँ, लिंगलिंग ने सख्ती से हस्तक्षेप किया। यह हमारी मातृभूमि है। हमने जो भी संसाधन खोजा है, वह हमारे लोगों का है। हम चोरों को हमारा सामान चुराने से रोक रहे हैं। हम उन्हें लूट नहीं रहे हैं। हम देश की रक्षा कर रहे हैं। वह आकाश अवाक रह गया। बाकी लोग उस युवती को घूरते रहे। उन्हें उसकी आंखों में कोई चालाकी नजर नहीं आई। यह प्रभावशाली था कि जब वे स्पष्ट रूप से किसी को लूटने की कोशिश कर रहे थे तो उसने उनके इरादों को कैसे उचित ठहराया था। उत्तरी पवित्र भालू भी मूर्ख नहीं हैं। वे निश्चित रूप से हम पर नजर रखेंगे और हमें उनके ठिकाने के बारे में जानने से रोकेंगे। हमें कोई सुराग नहीं है कि क्या उन्होंने पहले से ही पृथ्वी पिस्टल को पुनः प्राप्त कर लिया है या वे शहर कैसे छोड़ने जा रहे हैं। जियांग शाओक्सू ने उन सभी को याद दिलाया। एक नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स ने स्वाभाविक रूप से आकाश के समूह का कुछ दूरी तक पीछा करने के लिए दो लोगों को भेजा, अगर उन्होंने अचानक अपना मन बदल लिया हो। आकाश और उसके दल के बहुत दूर चले जाने के बाद ही वे लौटे। उत्तरी पवित्र भालू के पीछे जाने के लिए अब बहुत देर हो चुकी थी। भूमिगत झील में बहुत सारी सुरंगें थीं। यह बताना असंभव था कि वे किस ओर गए थे। वे अब लैन्यांग के पूर्व में हैं, लिंगलिंग ने अपने लैपटॉप का हवाला देकर उन सभी को सूचित किया। उह, आप उन पर कैसे नजर रख रहे हैं? झाओ मान्यन ने अपना चेहरा करीब कर लिया। आकाश ने चालाकी से मुस्कुराते हुए कहा, हो सकता है कि मैंने नौकरी पत्र के साथ कुछ किया हो। सभी ने आकाश की ओर अंगूठे उठाए। उन्होंने शुरू में सोचा कि आकाश ने नौकरी के लिए भुगतान मांगने के लिए नौकरी पत्र वापस दे दिया है, लेकिन वह वास्तव में नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की स्थापना कर रहा था। उन्होंने नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के नेता को पत्र रखते हुए देखा था। उत्तरी पवित्र भालू की स्थिति का पता लगाने के लिए लिंगलिंग को बस पत्र को ट्रैक करना था। लेकिन क्या उन्होंने हमारा सिग्नल जाम नहीं किया? मोबाई को याद आया। यही वह जगह है जहां वे अति आत्मविश्वासी हो रहे हैं। वे हमारे सिग्नल को जाम नहीं कर रहे हैं, वे सिग्नल को प्रसारित होने से रोक रहे हैं। अन्यथा वे बाहर अपने लोगों से कैसे संवाद करेंगे? वे स्पष्ट रूप से खोजकर्ताओं, निष्पादकों, तकनीशियनों, कमांडरों और खोजकर्ताओं की एक संतुलित टीम है। शार्कमैन बड़ी संख्या में आ रहे हैं, लेकिन वे बिल्कुल भी चिंतित नहीं दिखे। इसका मतलब है कि पूरी टीम लगातार संवाद कर रही है। मैंने कुछ परीक्षण किए हैं और पुष्टि की है कि हमारे कॉम के सिग्नल जाम नहीं हो रहे हैं। वे केवल एक निश्चित क्षेत्र के अंतर्गत ही काम करते हैं, लिंगलिंग ने उसे सुधारा। लिंगलिंग ने वह नक्शा सभी को दिखाया जो आकाश के डार्क मटेरियल पर नजर रख रहा था। आकाश के डार्क मटेरियल में अपने लक्ष्य को ट्रैक करने की क्षमता थी। उसके डार्क मटेरियल को पूर्ण अपग्रेड मिलने के बाद वह किसी भी चीज को चिन्हित करने में सक्षम हो गया जिसे आकाश छू सकता था। लिंगलिंग ने कुछ समय पहले अपने काम को आसान बनाने के लिए डार्क मटेरियल को ट्रैक करने के लिए एक विशेष उपकरण बनाया था। आकाश ने कभी भी अर्थ फ्लेम पिस्टल को छोड़ने की योजना नहीं बनाई थी। वह पृथ्वी ज्वाला पिस्तौल को भूमिगत से बाहर निकालने के लिए केवल उत्तरी पवित्र भालू का उपयोग कर रहा था। सिग्नल जहां वे हैं वहां से केवल 40 किलोमीटर की दूरी पर ही काम करते हैं, इसलिए हमें उनका बारीकी से पालन करना होगा।
यदि उनके भागने के रास्ते के रूप में उनके पास टेलीपोर्टेशन पोर्टल है तो वे हमें एक पल में हिला सकते हैं। उन्हें फिर से ट्रैक करना असंभव है, लिंगलिंग ने सभी को चेतावनी दी। जिसका मतलब है कि हमारे पास बैकअप के लिए कॉल करने का समय नहीं है। हमें स्वयं ही उनके पीछे जाना होगा। जियांग शाओक्सू ने चिल्लाकर कहा। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स एक अनुशासित संगठन था। गुआन सोंगड़ी ने उनसे संपर्क किया था और उन्हें कुछ समय पहले ही अर्थ फ्लेम पिस्टल के बारे में बताया था, लेकिन उन्होंने पहले ही निष्कर्षण और भागने की योजना बना ली थी। सतह शार्कमैन से भरी हुई थी। सामान्य लोगों को उनकी भारी संख्या से बचने के लिए संघर्ष करना पड़ा होगा। और फिर भी उत्तरी पवित्र भालू शार्कमैन जानवरों से बचते हुए पहले से ही शहर के पूर्व में थे। उन्हें शासक स्तर के शार्कमैन बीस्ट्स की उत्कृष्ट इंद्रियों से बचने में कोई परेशानी नहीं हुई। वे बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। नहीं, उन्होंने हमें इतनी आसानी से जाने दिया। जब तक हम अपनी नज़रें उनसे हटाते हैं, तब तक वे जा चुके होते हैं, जियांग शाओक्सू ने चिल्लाकर कहा। यहाँ तक कि विशेष रूप से प्रशिक्षित सैन्य टुकड़ियाँ भी नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की दक्षता की बराबरी नहीं कर सकीं। वे तेज़ी से दूसरी ओर के पहाड़ों की ओर जाने से पहले लान्यांग से होकर बहने वाली हवा की तरह थे। वे शहर छोड़ने के बाद पूर्व की ओर चले गए और तुरंत दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़ गए। वे फेंघे माउंटेन सिटी तक पहुँच गए हैं, जिस पर लास्ट स्पाइन बियर्स ने कब्जा कर लिया था, लिंगलिंग ने कहा। वे इतनी तेज़ी से कैसे आगे बढ़ रहे हैं? राक्षस प्राणियों से बचने के लिए हमें पूरी यात्रा में बेहद सतर्क रहना होगा, झाओ मान्यन को आश्चर्यचकित होना पड़ा। शार्कमैन बीस्ट्स इलाके में भारी गश्त कर रहे थे। शहर के ऊपर उड़ने वाले शार्कमैन जानवरों की संख्या कई गुना बढ़ गई थी। शार्कमैन को पता चल गया होगा कि किसी ने उनके प्रजनन स्थल का ऊर्जा स्रोत चुरा लिया है। वे चोरों की तलाश कर रहे थे। आकाश और उसका दल अभी भी उत्तरी पवित्र भालू से लगभग 20 किलोमीटर दूर थे, लेकिन दूरी धीरे धीरे बढ़ रही थी क्योंकि वे शार्कमैन जानवरों से बचने के लिए संघर्ष कर रहे थे। उत्तरी पवित्र भालू में अधिक लोग थे। इसका कोई मतलब नहीं था कि वे आकाश और उसके दल से तेज चल रहे थे। उन्होंने फेंघे माउंटेन सिटी में जाना बंद कर दिया, लिंगलिंग ने घबराते हुए कहा। क्या यह बेहतर नहीं होगा अगर वे आगे बढ़ना बंद कर दें? हम उन्हें पकड़ सकते हैं, झाओ मान्यन ने बताया। लिंगलिंग ने अपना सिर हिलाया और समझाया, वे जिस तरह से अभिनय कर रहे हैं, उसे देखते हुए वे बहुत निर्णायक और अनुकूली हैं। लान्यांग से इतनी जल्दी निकलने के बाद उनके पास फेंघे माउंटेन सिटी में काम को धीमा करने का कोई कारण नहीं था, जब तक कि उन्होंने फेंघे माउंटेन सिटी में एक मैजिक फॉर्मेशन स्थापित नहीं किया हो। एक टेलीपोर्टेशन पोर्टल सभी के मन में तुरंत एक ही विचार आया। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स को अपने पास मौजूद संसाधनों के साथ टेलीपोर्टेशन पोर्टल स्थापित करने में कोई परेशानी नहीं होगी, खासकर जब से उन्होंने मूल्यवान अर्थ फ्लेम पिस्टल को पुनः प्राप्त कर लिया है। टेलीपोर्टेशन पोर्टल का उपयोग करने की लागत इसके लायक थी। टेलीपोर्टेशन पोर्टल उन्हें बेहद दूर, आसानी से सौ या एक हज़ार किलोमीटर दूर भेज देगा। एक बार जब उन्होंने पोर्टल में कदम रखा तो आकाश और उसका दल पूरी तरह से उनका पता खो देंगे। तब उत्तरी पवित्र भालू देश छोड़ने में सक्षम होंगे। हम उन्हें भागने नहीं दे सकते, हर किसी को तुरंत तात्कालिकता का एहसास हुआ। आकाश अपने पंखों से उत्तरी पवित्र भालू को आसानी से पकड़ सकता था। सुबह और शाम, लेकिन लैन्यांग के आसपास के हवाई क्षेत्र पर शार्कमैन जानवरों का कब्जा था।
यदि वह उनसे बचने के लिए पर्याप्त ऊंचाई पर उड़ता तो उसे सही स्थान ढूँढने में परेशानी होती। इतनी ऊंचाई तक उड़ना बेमानी होगा। आकाश, तुम हमसे तेज हो। आपको आगे बढ़ना चाहिए, लिंगलिंग ने निर्णय लिया। ठीक है। आकाश अंतरिक्ष तत्व का उपयोग करके चला गया। झाओ मान्यन, म्यूबाई, जिनक्सिया, जियांग शाओक्सू और लिंगलिंग थोड़ी देर बाद फेंघे पर्वत पर पहुँचेंगे। फेंघे माउंटेन सिटी काफ़ी ऊंचाई पर बसाया गया था। इसके चारों ओर कई परित्यक्त गाँव और कब्रें बिखरी हुई थीं। अधिकांश गाँव लास्ट स्पाइन बियर द्वारा नष्ट कर दिए गए थे। जगह जगह मवेशियों के शव सड़ रहे थे। पहाड़ की कमर पर स्थित गाँव से गुजरने के बाद आकाश फेंघे माउंटेन सिटी देख सकता था। फेंघे माउंटेन सिटी का प्रबंधन लान्यांग द्वारा किया गया था। इसका आकार बो सिटी के समान था। इसकी मुख्य नदी पहाड़ से लान्यांग नदी बंदरगाह की ओर बहती है। म्यूबाई अचानक पलटी और पूछा, देखो, क्या नदी का विस्तार हुआ? वे अपने दृष्टिकोण से लान्यांग में बहने वाली नदी को देख सकते थे। नदी का पानी बढ़ रहा था। इससे सड़कों पर पानी बहने लगा था, जिससे नदी और भी चौड़ी हो गई थी। बादलों से बनी एक मोटी नाव की तरह एक सफ़ेद धुंध पूर्व दिशा से तेज़ी से आ रही थी। एक भारी बैंगनी लाल खोल में ढका हुआ एक समुद्री राक्षस कोहरे पर सवार होकर लान्यांग के ऊपर आकाश में फैल रहा था। समुद्री राक्षस के नियंत्रण में नदी एक उग्र अजगर में बदल गई थी। यह बाढ़ की तरह बह रही थी और अपने रास्ते में आने वाले गाँवों, पहाड़ियों और जंगलों को नष्ट कर रही थी। उग्र ड्रैगन अनगिनत शार्कमैन निकला। वे तेज धाराओं के खिलाफ बढ़ रहे थे, जो ज़मीन पर रास्ता साफ़ करते करते धीरे धीरे एक प्रचंड लहर में बदल गई। उन्होंने स्पष्ट रूप से पृथ्वी पिस्टल को महसूस किया था और पहाड़ी शहर की ओर जा रहे थे। वे जल्द ही अपनी संख्या और गति से शहर को पूरी तरह से घेर लेंगे। शार्कमैन की पूरी भीड़ आ रही है। आकाश में जो प्राणी है, वह संभवतः शार्कमैन सरदार है। लिंगलिंग ने आकाश में विशाल जानवर की ओर इशारा किया। अब क्या करें? अगर हम अभी नहीं निकले तो यहीं फंस जाएँगे। हम शार्कमैन से लड़ने का जोखिम नहीं उठा सकते। आकाश में वह विशाल जानवर कम से कम समुद्री कंकाल राजा जितना ही शक्तिशाली है। झाओ मान्यन हांफने लगा। शार्कमैन अपने क्षेत्र में होने वाली शरारतों से अच्छी तरह वाकिफ थे। समूह के पास उत्तरी पवित्र भालू के पीछे जाने का समय नहीं था। हमें अपनी योजना पर पुनर्विचार करना होगा। यहाँ तक कि अगर हम उत्तरी पवित्र भालू से पृथ्वी ज्वाला पिस्टल वापस ले लेते हैं तो यह संभावना नहीं है कि हम लान्यांग को जीवित छोड़ देंगे, मुबाई ने उदास होकर कहा। हमारे लिए केवल एक ही रास्ता है, जिनक्सिया ने पर्वतीय शहर की ओर देखा और कहा, हम टेलीपोर्टेशन पोर्टल तैयार करने के लिए नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की प्रतीक्षा करेंगे। हम अर्थ फ्लेम पिस्टल लेंगे और उनके टेलीपोर्टेशन पोर्टल के माध्यम से भाग जाएँगे। झाओ मान्यन ने खुले मुँह से शिनक्सिया को देखा। क्या आकाश के साथ बहुत देर तक घूमने के बाद सभी को ब्लेड की नोक पर नाचने और उनकी कब्रों के सामने डिस्को करने में मज़ा आया? क्या होगा यदि वे उत्तरी पवित्र भालू को हरा नहीं सके? यदि जादुई संरचना नष्ट हो गई तो क्या होगा? यदि मैजिक फॉर्मेशन पूरा होने से पहले शार्कमैन आ गए तो क्या होगा? यह इतना रोमांचक क्यों होना चाहिए? अच्छा विचार, लिंगलिंग ने सहमति जताते हुए सिर हिलाया, यह एक व्यवहार्य योजना थी। तो क्या मैं आपका बैकअप बन सकता हूँ? झाओ मान्यन ने उदास होकर सुझाव दिया। अन्य लोगों ने झाओ मन्यन की ओर अपनी आँखें घुमाई।
वह कंधे उचकाकर उनके पीछे चला गया। ठीक है, इन लोगों के पास कभी भी प्लान भी नहीं था। उन्होंने सभी तरह से जाना पसंद किया। पहाड़ पर बसा शहर नदी के कारण आधे हिस्सों में बंट गया था और इसके आसपास छोटे छोटे शहर बिखरे हुए थे। पिछले वर्ष के भीतर कस्बों और गांवों पर लास्ट स्पाइन बियर्स ने कब्जा कर लिया था। स्पाइक से ढके जीवों को अक्सर अनियंत्रित रूप से भागते और जगह जगह दीवारों को तोड़ते हुए देखा जाता था। लास्ट स्पाइन बियर में चीजों को नष्ट करने की स्वाभाविक इच्छा थी। जंगल, चट्टाने, वनस्पति, जो कुछ भी उनके रास्ते को अवरुद्ध कर रहा था वह लाल कपड़े के एक लहराते टुकड़े की तरह था, जो उन्हें इसे टुकड़ों में तोड़ने के लिए आग्रह कर रहा था। परित्यक्त शहर अब मलबे में ढका हुआ था। आसपास के खेत भी खंडहर हो चुके थे और पुराने खून से लथपथ थे। उत्तरी पवित्र भालू उजाड़ शहर को अपना अस्थायी आधार मान रहे थे। उन्होंने डर की दीवार खड़ी कर दी थी। लांस स्पाइन बियर जो गलती से दीवार से टकरा गया था, डर से अभिभूत हो गया और भाग गया। वहां एक पहाड़ी पर एक नर्सिंग होम स्थित था। इसकी दीवारों का उपयोग डर की दीवार के लिए एक सुविधाजनक अवरोधक के रूप में किया गया था। राक्षस जीव केवल इसकी दीवारों के बाहर ही घूमेंगे। शार्कमैन क्षेत्र में सक्रिय नहीं थे। हालांकि वे जमीन पर चलने में सक्षम थे, फिर भी वे पानी के करीब रहना पसंद करते थे। शहर के बीच से बहने वाली बर्फीली नदी उनके लिए बहुत छोटी थी। जैसे ही आकाश डर की दीवार के करीब आया, उसकी भौहें तन गईं। ऐसा लग रहा था जैसे नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के साथ व्हाइट मैजिक में कोई अच्छा व्यक्ति था। आकाश को दुश्मनों से मानसिक तत्व या ध्वनि तत्व से लड़ना पसंद नहीं था, क्योंकि वे उसकी क्षमताओं को काफी हद तक दबा सकते थे। ड्रैगन सेंस। आकाश ने अपनी आंखें बंद कर लीं और ब्लैक ड्रैगन हेल्म की विशेष क्षमता से आसपास का निरीक्षण किया। ड्रैगन सेंस के दृष्टिकोण से डर की दीवार कांटों से भरे पेड़ों की तरह दिखती थी। उनकी शाखाएं और पत्तियां पहाड़ी के चारों ओर पूरी तरह से लिपटी हुई थीं। यह असंभव था कि आकाश उनसे आगे निकल सके। उसे कहीं और जगह तलाशनी पड़ी। नर्सिंग होम के अंदर सुरक्षित दोनों भाइयों ने अपनी बाहें अपनी छाती के सामने क्रॉस कर ली। वे बगीचे में कुछ फिटनेस रैक के पास खड़े थे, जिन्हें गुलाबी रंग से रंगा गया था। वे दो खूंखार भालुओं की तरह दिखते थे, जो अपने उलझे बालों और दाढ़ी से किसी को भी टुकड़े टुकड़े कर सकते थे। दोनों भाइयों के पीछे एक बूढ़ा आदमी था जिसके पास बकरी थी। उन्होंने लाल बो टाई के साथ टाइट सूट पहना हुआ था। उनके सीने की जेब में रुमाल, कलाई पर सुनहरी घड़ी और हाथ में पकड़ी चांदी की छड़ी उनके पुराने अंदाज को दर्शा रही थी। बूढ़े ने अचानक अपने होंठ हिलाए। यह क्या है सेंटेल? कुनोय ने पूछा। कुछ नहीं, एक लास्ट स्पाइन भालू गलती से मेरे डर की दीवार से टूट गया, सेंटेल ने सूंघा। ओह, क्या इससे कोई समस्या होगी? कुनोय ने पूछा। भले ही मुझे पता है कि एक चालाक गिनी पिग ने दीवार में छेद करने के लिए लास्ट स्पाइन बियर का इस्तेमाल किया है, यह कोई गंभीर बात नहीं है, ओल्ड सेंटेल ने आत्मविश्वास से घोषणा की। उसने घुसपैठिए की चाल को आसानी से समझ लिया था। यांगेल ने कहा, मैं आपके साथ जाकर देखूंगा। यह आवश्यक नहीं होगा, ओल्ड सेंटेल ने उत्तर दिया। यह ठीक है, आप इसे स्वयं संभाल सकते हैं।
मैं बस देखता रहूँगा, यंगेल ने कहा। दोनों पहाड़ी से नीचे कूदे और तेजी से इलाके के बीच में पहुँच गए। बूढ़े सेंटेल की आँखें तेज थीं और वह चील की तरह पेड़ों और झाड़ियों को देख रहा था। यहाँ तक कि एक कीड़ा भी उसकी नजरों से बच नहीं पाता था। कुछ गिनी सुअर अपने शिकारियों के सामने कुछ चतुर चालें चलाने का आनंद लेते हैं, लेकिन वे आसमान से नीचे देख रहे बाजों से कभी छिप नहीं सकते। बूढ़ा सेंटेल आत्मसंतुष्ट भाव से परछाइयों की ओर देखता रहा। यंगेल ने उसकी निगाहों का पीछा किया। उसका सिर चकरा गया था। क्या सचमुच वहाँ कोई था? एक आकृति छाया से बाहर निकली। यह सुंदर चेहरे वाला एक एशियाई व्यक्ति था। अंत में आप अभी भी हार नहीं मानना चाहते थे। क्या आप नहीं जानते कि इससे आपको अपनी जान गंवानी पड़ेगी? एक मजबूत युवा जादूगर के रूप में आप अपने कार्यों के परिणामों से कम सावधान हो सकते हैं, लेकिन आपको वास्तव में अपनी इस चीज का उपयोग यह संतुलित करने के लिए करना चाहिए कि आप लापरवाह हो रहे हैं या बस मौत की मांग कर रहे हैं। यंगेल ने अपने सिर की ओर इशारा करते हुए चिल्लाया। ओल्ड सैंटेल ने एक कदम आगे बढ़ाया। उसकी आँखें आकाश के दिल पर वार कर रही थीं, जैसे कोई छुरी उसके भीतर की जटिल भावनाओं को चीर रही हो। ओल्ड सैंटेल किसी व्यक्ति के दिमाग पर हमला करने में अच्छा था। अपने दुश्मन की ताकतों और कमजोरियों को समझना, जिस पर वे आश्वस्त थे और डरते थे, उसे अपराजय बना देगा। लोग अक्सर उसे स्पिरिट सर्जन कहते थे, क्योंकि वह किसी व्यक्ति के आंतरिक विचारों से बहुत परिचित था, जिससे वह दुश्मन को बाहर निकालने के लिए अपने स्केलपेल को सही जगह पर रख सकता था। ओल्ड शैंटल को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि उससे पहले जिस युवक से वह मिला था उसकी मानसिक शक्ति उससे कहीं अधिक थी। यहाँ तक कि जब उसकी तेज स्केलपेल आकाश के दिल में बंद हो रही थी, तब भी वह उसी आवृत्ति पर धड़क रही थी, जैसे कि उसे पता था कि स्केलपेल कभी भी उसके कठोर खोल में प्रवेश नहीं कर सकती। हर व्यक्ति में एक कमजोरी होती है। फर्क सिर्फ इतना है कि आप इसे छुपाने में कितने अच्छे हैं। कुछ लोग थोड़ी जांच पड़ताल से ही अपनी कमजोरियों को आसानी से उजागर कर देते हैं, जबकि अन्य लोग बिना किसी अंतराल के खुद को मजबूती से पकड़ लेते हैं। हालाँकि जिस स्थान की आप सबसे अधिक सुरक्षा कर रहे हैं वह अक्सर सबसे कमजोर स्थान होता है। बूढ़े सेंटेल ने आकाश के हृदय का विच्छेदन जारी रखा। वह आकाश से बहुत सारी भावनाओं को महसूस कर सकता था। वह युवक कोई हत्यारा नहीं था जिसे विशेष प्रशिक्षण दिया गया था, इसलिए वह अपनी भावनाओं पर पूरी तरह से नियंत्रण नहीं रख सका। यह बिल्कुल विपरीत था। युवक भावनाओं से लबालब था। ओल्ड सैंटेल की दृष्टि में वह मजबूत दीवारों वाले एक विशाल महल की तरह था। दिलचस्प बात यह है कि आप मानसिक तत्व और ध्वनि तत्व से डरते हैं, लेकिन आपका दिमाग सामान्य जादूगरों से अधिक मजबूत है। हालाँकि मुझे अभी भी तुम्हें नीचे ले जाने का एक रास्ता मिल गया है, ओल्ड सैंटेल ने एक धूर्त मुस्कान के साथ घोषणा की। लड़ाई में हस्तक्षेप करने के इरादे से यांगेल किनारे पर ही खड़ा रहा। उनका लक्ष्य अपने दुश्मनों को बाहर निकालना नहीं था, बल्कि टेलीपोर्टेशन पोर्टल का निर्माण पूरा करना और इस जगह को छोड़ना था। शार्कमैन जल्द ही पहाड़ी शहर को घेर लेंगे। टेलीपोर्टेशन पोर्टल यहाँ से निकलने का एकमात्र रास्ता था। आकाश ने पहाड़ की ओर देखा और पेड़ों के पीछे एक मंद चांदी की रोशनी देखी। यह बिल्कुल वैसा ही था जैसा लिंगलिंग ने अनुमान लगाया था। वे टेलीपोर्टेशन पोर्टल से भागने की कोशिश कर रहे थे। उनके पीछे से एक अजीब सी धुंध आ रही थी। यह ठंडा और नम था, मानो कोई बहुत बड़ा तूफान आ रहा हो। आकाश को पता था कि शार्कमैन की सेना अपने रास्ते पर है। धुंध उनसे पहले ही थी। हम समय से आगे भाग रहे हैं।
आइए इसे जल्दी करें, लेकिन मुझे यह कहना होगा कि चूँकि हमारे पास अर्थ फ्लेम पिस्टल है, इसलिए हमारा पलड़ा भारी है। इसे पाने के लिए आपको हमें हराना होगा, जबकि हमें बस थोड़ी देर और रुकने की ज़रूरत है, ओल्ड सेंटेल आत्मविश्वास से आगे बढ़ता रहा। वह सच कह रहा था। बूढ़े सेंटेल को अपनी टिप्पणियों से पता चल गया था कि वह युवक कोई सामान्य जादूगर नहीं है। उससे आमने सामने लड़ना बुद्धिमानी नहीं होगी, इसलिए उसका सबसे अच्छा विकल्प लड़ाई को लंबा खींचना था। मैंने आपके सामने एक माइंड भूल भुलैया का निर्माण किया है। मुझे आश्चर्य है कि क्या आप समय रहते कोई रास्ता खोज सकते हैं, ओल्ड सेंटेल ने अपने प्रतिद्वंद्वी पर मुस्कुराते हुए कहा। उसने अपने शत्रु के हृदय में झांककर एक मायावी चक्रव्यूह रचा था। उसके प्रतिद्वंद्वी को भूल भुलैया बेहद वास्तविक लगेगी। आकाश को भूल भुलैया के नियमों का पालन करना पड़ता था, भले ही उसकी साधना कितनी भी मज़बूत क्यों न हो। ओल्ड सेंटेल्स माइंड भूल भुलैया एक स्वर्ग श्रेणी के बीच से एक पूर्ण डोमेन था। इसके अंदर फंसे दुश्मन को खुद ही लड़ना होगा। आकाश के सामने का दृश्य भंवर की भांति बदल गया। हालाँकि आकाश को पता था कि यह सिर्फ़ एक भ्रम था, लेकिन उसे पता नहीं था कि इसे कैसे रोका जाए। जब वह जानता था कि यह महज एक भ्रम था तो उसकी भावनाएँ बेतहाशा क्यों बढ़ रही थीं? यह एक डरावनी फ़िल्म देखने जैसा था। हर कोई जानता था कि डरावने तत्व और कहानी नकली थी, फिर भी जब वे फ़िल्म देख रहे थे तो वे भयभीत थे। आकाश जो भ्रम देख रहा था उसने वैसा ही काम किया। आकाश की मानसिक स्थिति मज़बूत थी, इसलिए ओल्ड सेंटेल को उम्मीद नहीं थी कि वह आकाश को धोखा देकर यह विश्वास दिला सकता है कि यह भ्रम सच है। उसे आकाश को यह बताने में कोई आपत्ति नहीं थी कि यह सिर्फ़ एक भ्रम था, न ही उसे उम्मीद थी कि यह भ्रम उसे तोड़ देगा। उसे तो बस आकाश का समय बर्बाद करना था। ओल्ड सेंटेल की जीत की स्थिति आकाश को हराना नहीं था। उसे बस कुछ समय खरीदने की ज़रूरत थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, शत्रु चिंतित और चिंतित महसूस करने लगा। उनका डर ही उनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी होगी। आप उसे तुरंत बाहर क्यों नहीं ले जाते? यंगेल ने ओल्ड सेंटेल से पूछा। बूढ़े सेंटेल ने अपना सिर हिलाया और कहा, वह युवक एक राक्षस है। मैं उस पर एक से अधिक स्वर्गस्तरीय बीज और शक्तिशाली क्षमताओं को महसूस कर सकता हूँ। उसे हराने में आपको काफ़ी समय भी लग सकता है। वह इतना मज़बूत है? मैं बता भी नहीं सकता। यांगेल आश्चर्य से चिल्ला उठी। उत्तरी यूरोप में उससे लड़ते समय बहुत से लोग कुछ सौ राउंड से अधिक नहीं टिक पाते थे। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह युवक इतना ताकतवर होगा। मैं जानता हूँ कि तुम्हें अपने दुश्मन को ज़मीन पर गिराने में मज़ा आता है, लेकिन आज इसका समय नहीं है, ओल्ड सेंटेल ने उसे चेतावनी दी। अच्छा ऐसा है। मैं वास्तव में उस युवक के बारे में उत्सुक हूँ, लेकिन मैं इसके लिए ऑपरेशन को बर्बाद करने का जोखिम नहीं उठा सकता, यंगेल ने सिर हिलाया। सेंटेल, तुरंत यहाँ वापस आओ। किसी दुष्ट महिला ने हमारे अंतरिक्ष जादूगरों में से एक पर कब्जा कर लिया है और जादुई संरचना को बाधित कर दिया है। कुनॉय अचानक संचार उपकरण से चिल्लाया। बूढ़े सेंटेल ने भौहें चढ़ा दी। चौदह महिला। वह युवक अकेला था जो अंदर आया था। अचानक एक महिला कैसे प्रकट हो गई? ऐसा लग रहा था जैसे वह भी मानसिक तत्व की विशेषज्ञ थी। यांगेल, मुझे वापस जाना होगा। मैं उसे तुम्हारे पास छोड़ दूँगा। उस पर बहुत अधिक समय बर्बाद न करने का प्रयास करें, ओल्ड सेंटेल ने कहा। समझ गया, मुझे भी ऐसी ही आशा है।
यंगेल मुस्कुराया। आकाश पर मुक्का मारने से पहले उसने अपनी बाहें फैलाई और मुट्ठी बनाकर हाथ उठाया। एक विशाल मुट्ठी अविश्वसनीय ताकत के साथ हवा में चली गई। यह हवा में आग की लपटों में बदल गया और प्रकाश की कई किरणों में विभाजित होने से पहले अपने पीछे एक झुलसा देने वाला निशान छोड़ गया। आकाश माइंड भूल भुलिया में फंस गया था और उसने खुद को एक ऐसे शहर में पाया था जो बिल्कुल वो सिटी जैसा दिखता था। एक विशाल उल्कापिंड अचानक आसमान से गिरा और उसने इमारतों और उस पर मंडरा रहे एक आंख वाले जादुई भेड़ियों को नष्ट कर दिया। आकाश ने अचानक खुद को जंगल में वापस पाया और उसे एक घातक मुक्का का सामना करना पड़ा। जलती मुट्ठी ने पूरे इलाके को रोशन कर दिया था। आकाश ने पहले सोचा कि यह एक अग्नि मंत्र है, लेकिन जब उसे अपने रास्ते में आने वाली हर चीज को भेदने में सक्षम विनाशकारी प्रकाश किरणों का एहसास हुआ तो उसे तुरंत एहसास हुआ कि यह एक प्रकाश मंत्र था। बाहरी ताकत से टकराने के बाद माइंड भूल भुलिया अपने आप ढह गई थी। यह ऐसा था मानो गहरी नींद में सो रहा कोई आदमी तेज आवाज के कारण सपने से जाग गया हो। जब तक आकाश को होश आया, विस्फोटित सितारा मुट्ठी ठीक उसके चेहरे के सामने थी। वह तुरंत एक प्रेत की तरह छाया में लुप्त हो गया, दूसरे आयाम में प्रवेश कर गया और उसे हमले के लिए अजेय बना दिया। फैंटम स्लिंग का इस तरह उपयोग करना बर्बादी थी, लेकिन उसके पास इससे बेहतर विकल्प नहीं था क्योंकि पहले उसके दुश्मन का पलड़ा भारी था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अपास ने दुश्मन के अंतरिक्ष जादुई गठन को सफलतापूर्वक बाधित कर दिया था। ओल्ड सैंटेल को पता था कि समय सबसे महत्वपूर्ण है। आकाश को भी इसका एहसास क्यों नहीं होगा? भय की दीवार देखने के बाद आकाश को पता चल गया कि पहाड़ पर एक शक्तिशाली मानसिक जादूगर है। चूंकि वह जानता था कि वह मानसिक जादूगर द्वारा उसका पता लगाने से बच नहीं पाएगा, इसलिए उसने अपास को अपना काम करने देते हुए खुद को स्पष्ट रूप से उजागर कर दिया। यदि ओल्ड सैंटेल मैजिक फॉर्मेशन के करीब रहता तो अपास को एक उद्घाटन खोजने के लिए संघर्ष करना पड़ता। मुझे फैंसी होना भी पसंद नहीं है। मैं इसे अपने दिमाग के बजाय अपनी मुट्ठियों का उपयोग करके आसान तरीके से निपटाना चाहूंगा। दुश्मन के मुक्के से बचने के बाद आकाश ने अपनी भुजाएं इधर उधर घुमा दी। ओल्ड सैंटेल कहता है कि तुम बहुत मजबूत हो, लेकिन शायद वह आत्मविश्वास खो रहा है क्योंकि वह बहुत बूढ़ा हो गया है। डॉक्टर मरीज की हालत को उससे भी बदतर दिखाना पसंद करते हैं ताकि मरीज उन पर अधिक ध्यान दे। यंगेल की छाती के सामने एक भालू का पैटर्न आग की लपटों में बदल गया। आकाश जलती हुई पैटर्न की सुनहरी लपटों पर अपनी नजरें जमाए बिना नहीं रह सका। एक सुनहरा भालू अचानक आग की लपटों से बाहर निकला और आकाश पर झपटा। इसने उसे जोर से जमीन पर पटक दिया। उसके हाथ, चेहरा और गर्दन तेजी से जलने लगे थे। वह तुरंत छायादार पक्षियों में बदल गया और जगह जगह बिखर गया, ठीक उसी तरह जैसे कोई पिशाच चमगादड़ों के झुंड में बदल जाता है। भालू को जैसे यह पता चल गया कि असली आकाश कौन सा पक्षी है। उसने तुरंत छायादार पक्षियों में से एक का पीछा किया और उस पर झपटा। आदेश में हेरफेर। आकाश ने तेजी से प्राकृतिक व्यवस्था में हेरफेर किया और खुद को एक नकली छाया पक्षी से बदल लिया। क्रोधित भालू ने छाया पक्षी को काटा, लेकिन वह काली धुंध के रूप में छंट गया। भालू तुरंत जलती हुई आंखों से मुड़ा। आकाश ने उसके और भालू के बीच कुछ जगह बना दी। उसके लेने के बाद उसे एहसास हुआ कि भालू वास्तव में सुनहरी लपटों में ढका हुआ यांगेल था। इसे करीब से देखो। वह आदमी एक भालू में बदल गया था और उसकी मुट्ठियां पंजे में बदल गई थीं। न केवल उसकी गति में उल्लेखनीय वृद्धि हुई, बल्कि वह अब एक जानवर के समान शक्तिशाली हो गया था। इसका स्वाद कैसा है?
मेरा पवित्र भालू का खून उन उबाऊ चालों से बेहतर है। यंगेल बेतहाशा मुस्कुराया। आकाश ने उसके घावों की जाँच की। वे गहरे नहीं थे, लेकिन वह उन्हें जलता हुआ महसूस कर सकता था। उसके घावों पर खून जम गया था। आकाश ने थोड़ी देर के लिए झिझकते हुए निर्णय लिया कि वह क्या रुख अपनाने जा रहा है। आकाश के पास करीब से लड़ने के तीन तरीके थे। पहला यह था कि अपने खून को ज़मीन पर फैलाकर अपने स्वर्ग श्रेणी के पृथ्वी बीस के साथ भारी बख्तरबंद रुख में बदल दिया जाए। यह उसे अपने निरपेक्ष डोमेन, रेत के साम्राज्य में अविश्वसनीय शक्ति प्रदान करेगा। दूसरा तरीका नर्क के राजा में तब्दील होना था। उनके फायर सीड और लिटिल फ्लेम बेले दोनों हाल ही में काफ़ी मज़बूत हो गए हैं। आकाश को भी अंदाज़ा नहीं था कि नर्क के राजा का रूप कितना शक्तिशाली है। आकाश इस रूप में निकट युद्ध और दूरवर्ती युद्ध दोनों में उत्कृष्टता प्राप्त करेगा। तीसरा तरीका ब्लैक ड्रैगन सेट को सुसज्जित करना था, जिसका उपयोग करने का उसे कभी मौका नहीं मिला था। ब्लैक ड्रैगन पंजों से बनी ब्लैक ड्रैगन स्लीव्स को मुट्ठी और पंजे के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। अपने अंतरिक्ष तत्व, छाया तत्व, अराजकता तत्व और पृथ्वी तत्व के साथ वह एक घातक हत्यारे में बदल जाएगा जो दुश्मन से घिरे होने पर भी दुश्मन के कमांडर को मार गिराने में सक्षम होगा। भारी बख्तरबंद रुख निर्णय उसका बहुत अधिक खून नहीं बहा था और वातावरण भी उपयुक्त नहीं था। जहाँ तक नर्क के राजा के रूप की बात है, यह अत्यधिक हो सकता है। उन्होंने इसकी ताकत का परीक्षण करने के लिए ब्लैक ड्रैगन सेट को आजमाने का फैसला किया। ब्लैक ड्रैगन सेट। आकाश ने wings of dawn and dusk को छोड़कर ब्लैक ड्रैगन सेट के हर टुकड़े को बुलाया। दबंग black dragon helmet, black dragon sleeves और ब्लैक ड्रैगन बूट्स ने तुरंत उसे ढक लिया। उसने अनोखी चमक वाले काले कवच का पूरा सेट पहन रखा था। यांगेल का पवित्र ज्वाला भालू में परिवर्तन काफ़ी प्रभावशाली था। आकाश उसके सामने वध होने की प्रतीक्षा कर रहे हिरण की तरह लग रहा था। हालाँकि ब्लैक ड्रैगन सम्राट की आभा आसानी से यांगेल की लपटों पर हावी हो गई क्योंकि उसकी ड्रैगन आत्मा आकाश की परिक्रमा कर रही थी। यंगेल के चेहरे की मुस्कान तुरंत गायब हो गई। ब्लैक ड्रैगन सेट उस पवित्र कवच से भी अधिक प्रभावशाली था जिसे यांगेल ने उत्तरी यूरोप में अपने दुश्मनों को पहने हुए देखा था। ड्रैगन की आत्मा जो मौत की आभा छोड़ रही थी, उससे भालू मिट्टी के तालाब में खेल रहे एक कायर कुत्ते जैसा लग रहा था। ऐसा किसी भी तरह से नहीं है कि आपके जादुई उपकरण की तुलना मेरे गोल्डन बियर वंश से की जा सके। मैं तुम्हारे कवच को टुकड़े टुकड़े करने जा रहा हूँ। यंगेल ने गुर्राया। उत्तरी यूरोप में भालू ताकत और सुंदरता के महान जानवर थे। यंगेल को भालू में बदलने की अपनी क्षमता पर बेहद गर्व था। उन्हें कायापलट क्षमता के साथ अन्य प्राचीन कुलों के साथ प्रतिस्पर्धा करने में भी आनंद आया। पवित्र भालू ताकत और सौंदर्य शास्त्र के मामले में सर्वश्रेष्ठ थे। लेकिन यांगेल को स्वीकार करना पड़ा कि उसके प्रतिद्वंद्वी से जुड़ा काला कवच एक प्राचीन काले ड्रैगन की तरह और भी प्रभावशाली लग रहा था। इसकी चमक, इसकी सामग्री, इसकी रेखाएँ और इसके नाजुक सींग और सजावट। उसे कवच को टुकड़ों में तोड़ना पड़ा। यह उसके लिए दिखावे के अलावा और कुछ नहीं था। पवित्र भालू के विस्फोटक पंजे। यंगेल भालू की तरह ही गर्म स्वभाव का था। अपनी गति बढ़ाने के लिए उसे किसी जादू का प्रयोग नहीं करना पड़ा। उसके अंदर जलता खून ही उसकी शक्ति का स्रोत था। सुनहरी लपटों ने कवच के पूरे सेट की तरह उसे घेर लिया। पवित्र भालू एक सुनहरी लौ की तरह आकाश पर टूट पड़ा। वह अपने पंजों को बेतहाशा इधर उधर नहीं घुमाता था।
यह पार्श्विक बल का प्रयोग कर किया गया एक साधारण प्रहार था। पंजे ने आकाश की छाती पर प्रहार किया और उसे फिसलते हुए ज़मीन पर एक बड़ी खाई खोद दी। तोड़ना यंगेल ने आदेश दिया और आकाश की छाती पर लगा पंजे का निशान तुरंत फट गया। विस्फोट से आकाश काफ़ी दूर तक उड़ गया। ब्लैक ड्रैगन स्केल्स जादू से प्रतिरक्षित थे, लेकिन यह अभी भी शारीरिक क्षति के प्रति संवेदनशील थे। गोल्डन क्लॉ मार्क का विस्फोट एक प्राचीन जानवर की शक्ति से प्रेरित था, इसलिए ब्लैक ड्रैगन स्केल्स इससे प्रतिरक्षित नहीं थे। हालाँकि प्रतिरक्षा केवल ब्लैक ड्रैगन सोल का एक अतिरिक्त प्रभाव था। अकेले कवच में उत्कृष्ट स्थायित्व था। इसने आकाश को लगे झटके और बल को पूरी तरह से अवशोषित कर लिया था, जिससे उसे कोई नुकसान नहीं हुआ। एलरिंथ द्वारा संपादित मुझे डर है कि आपने मेरी ताकत को कम आका है। इस दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे मेरे सुनहरे भालू के पंजे अलग न कर सकें, यांगेल ने आकाश के कवच को घूरते हुए उपहास किया। हालाँकि जब उसने देखा कि आकाश बिल्कुल ठीक था तो वह दंग रह गया। आकाश का कवच नहीं टूटा था और खून बह रहा था जैसी उसने उम्मीद की थी। उस पर एक भी खरोंच नहीं थी। यह अभी भी चमकदार और धात्विक था, जैसे इसे अभी अभी किसी भट्टी से निकाला गया हो। यांगेल ने यह याद करने की बहुत कोशिश की कि क्या इस युवक ने किसी तरह के जादू से उसके हमले को नाकाम कर दिया था, लेकिन उसे स्पष्ट रूप से याद था कि उसने हमला किया था और पंजे का निशान उसकी छाती पर छोड़ दिया था। इसका कोई असर कैसे नहीं हुआ? यंगेल की आँखें सुनहरी मछली की तरह उभरी हुई थीं। वह आकाश के कवच पर सबसे छोटी खरोंच ढूँढने की कोशिश कर रहा था। उसे लगा जैसे उसने अपना गौरव खो दिया है। वह किस प्रकार का कवच है, खरोंच की तलाश छोड़ देने के बाद यांगेल ने गुर्राना शुरू कर दिया। आकाश ने सवाल का जवाब देने की जहमत नहीं उठाई। किसी भी तरह यंगेल को जल्द ही ब्लैक ड्रैगन कवच से दबाव महसूस होगा। आकाश ज़मीन पर पटक दिया और पानी से बाहर उड़ते हुए सांप की तरह आगे बढ़ गया और यांगेल पर जमकर हमला बोला। उसकी गति पवन जादूगर के बराबर थी, भले ही वह किसी जादू का उपयोग नहीं कर रहा था। आकाश ने अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। ब्लैक ड्रैगन स्लीव्स ने अपने चारों ओर की हवा को अवशोषित कर लिया और ऊर्जा को आकाश की मुट्ठी में इकट्ठा कर लिया। स्लीव्स ड्रैगन विंड से उत्प्रोत थीं। जैसे ही आकाश ने आगे की ओर मुक्का मारा, हवा के तेज झोंके आए और गोल्डन सेक्रेड बियर को चक्कर आ गया। यंगेल अपनी सुनहरी लपटों को ढाल के रूप में इस्तेमाल कर रहा था। उसकी रक्षा उससे टकराने वाले शासक स्तर के प्राणी की हड्डियों को तोड़ सकती थी, लेकिन ड्रैगन की मुट्ठी शासक स्तर के प्राणी से भी अधिक मज़बूत थी। गोल्डन फ्लेम्स शील्ड को प्रभाव को झेलने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ी। यंगेल मलबे से घिरकर ज़मीन पर गिर गया था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई विशाल अजगर उसके पास से उड़कर आ गया हो। उनकी मांसपेशियाँ बुरी तरह दर्द कर रही थीं। जब वह अपने पैरों पर वापस खड़ा हुआ तो उसके पैर कांप रहे थे। पवित्र भालू के आकार की सुनहरी लपटें अब बरकरार नहीं थीं। यांगेल ने अपने पवित्र भालू वंश की उपस्थिति को बहाल करने के लिए उससे अधिक शक्ति प्राप्त करने के लिए अपने दांत भींच लिए। क्या दुश्मन का कवच सिर्फ़ दिखावे के लिए था? यंगेल ने अब ऐसा नहीं सोचा। घायल होने के बाद वह आकाश का सामना करने से थोड़ा डर रहा था। उसने अपने शत्रु को कम आका था। ओल्ड सैंटेल सही था। वह एक मज़बूत प्रतिद्वंद्वी था। यह एक अजगर है, मैं अन्य प्राणियों के बारे में नहीं सोच सकता जो मेरे पवित्र भालू से मेल खा सकते हैं, यंगेल आत्मविश्वास से चिल्लाया।
बहुत बढ़िया, आकाश मुस्कुराया। हालाँकि यह कोई ऐसा वैसा ड्रैगन नहीं था। यह एक ब्लैक ड्रैगन था, ड्रैगन के बीच सबसे शुद्ध वंश वाली प्रजाति। Red dragon, green dragon, flying dragon और क्रिम्सन ड्रैगन का ब्लैक ड्रैगन से कोई मुकाबला नहीं था। यांगेल को केवल तभी मौका मिलेगा जब वह गोल्डन ड्रैगन में बदल सकता है। एक छोटा भालू कहीं पर्याप्त नहीं था। ड्रैगन हड्डियाँ रौन। आकाश हवा में उछला और यांगेल के ऊपर मंडराने लगा। आकाश ज़मीन से लगभग सौ मीटर ऊपर था, लेकिन उसका कवच एक विशाल अजगर की छाया को ज़मीन पर प्रक्षेपित कर रहा था। यंगेल बहुत दबाव में था, मानो कोई असली अजगर उसके ऊपर मंडरा रहा हो। टकराना। प्रभाव से आसपास की हर इमारत जमींदोज हो गई। यह ऐसा था जैसे कोई असली अजगर ज़मीन पर पटक गया हो, नदियों को काट रहा हो और पहाड़ों पर लकड़ियों को नष्ट कर रहा हो। यांगेल हिल नहीं सकता था, क्योंकि उसका शरीर ज़मीन में गहराई तक धंस गया था। ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके अंग टुकड़े टुकड़े हो गए थे और जब वह छेद के नीचे पहुँचा तो उसकी हड्डियाँ चकनाचूर हो गईं। यदि गोल्डन सेक्रेड बियर की रक्षा नहीं होती तो वह कीमा बनकर रह जाता। ऐसी असाधारण शक्ति का मतलब था कि यांगेल जैसे आधे जानवर को अब सामान्य जादूगर नहीं माना जाता था। उत्तरी यूरोप में सामान्य जादूगर महज मच्छरों की तरह थे, जिन्हें वह अपनी बाह के हल्के झटके से मारकर मौत के घाट उतार सकते थे। यहाँ तक कि प्रभावशाली खेती वाले भी उसका एक भी झटका नहीं झेल सके। हालाँकि यांगेल को अब एहसास हुआ कि पूर्व में कोई था जिसकी शारीरिक शक्ति उत्तरी पवित्र भालू से अधिक प्रभावशाली थी। आकाश द्वारा उठाया गया हर कदम यांगेल को मारने के लिए काफ़ी घातक था। यंगेल दुश्मन के कवच पर एक भी खरोंच नहीं छोड़ सका। इस बीच उसने जो भी प्रहार किया, वह उसकी हड्डियाँ तोड़ने के करीब था। उसे इस शत्रु से कैसे लड़ना चाहिए था? आकाश गड्ढे में कूद गया। वह यांगेल को अंतिम झटका देने की योजना बना रहा था। सच तो यह है कि ब्लैक ड्रैगन सेट आकाश की उम्मीदों से कहीं बढ़कर था। आखिरकार उसे अभी तक एक भी मंत्र का उपयोग नहीं करना पड़ा था। ऐसा लगा जैसे उस पर असली अजगर का कब्जा हो गया हो। वह अपने मुक्कों और लातों से ही पहाड़ियों को नष्ट कर सकता था। दरारों में सुनहरी लौ लहरा रही थी। आकाश अपने हाथों को पंजों में बदलकर उसमें बंद हो गया। ब्लैक ड्रैगन बूट भी तेज़ी से बदल गए, जिससे आकाश को ऐसे घूमने की अनुमति मिली जैसे वह तैर रहा हो। क्या वह भाग गया? करीब से देखने पर आकाश को एहसास हुआ कि लौ यांगेल नहीं है। वह भालू की जलती हुई छवि को पीछे छोड़कर भाग गया था। यह पता चला है कि उत्तरी पवित्र भालू असली कायर हैं। मैं कभी भी गड्ढे खोदने और भागने के कौशल में निपुण नहीं हो सका। जब आकाश ने पास में एक छेद देखा तो वह हंस पड़ा। आकाश उसका पीछा नहीं छोड़ने वाला था। यांगेल स्पष्ट रूप से अपने आदमियों के साथ फिर से संगठित होने के लिए पहाड़ की चोटी पर वापस जा रहा था। आकाश को भी अभी शीर्ष पर जाना था। आसपास आकाश की बात सुनकर वह गुस्से से शर्मा गया। उत्तरी यूरोप के सबसे उग्र संगठन को कायर कहा जा रहा था, फिर भी यांगेल को उसका खंडन करने के लिए कोई शब्द नहीं मिल रहे थे। यदि आप यहाँ आने की हिम्मत करते हैं तो मैं आपको उत्तरी पवित्र भालू की असली ताकत दिखाऊँगा, यंगेल चिल्लाया। तुम्हें पता है कि मेरा जादुई उपकरण टिकने वाला नहीं है। जब आपने लड़ाई को लंबा खींचने की कोशिश की तो आपने पहले ही हार मान ली, आकाश ने हँसते हुए जवाब दिया। यह साबित करता है कि आपकी चालें मेरे पवित्र भालू रक्त से अतुलनीय हैं।
इसके अलावा पवित्र भालू ब्रदर्स हमेशा कंधे से कंधा मिलाकर लड़े हैं। यंगेल वापस चिल्लाया। टेलीपोर्टेशन पोर्टल स्थापित करने वाले लोगों का सर्वेक्षण करते हुए यांगेल जल्दी से नर्सरी होम लौट आई। वे बहुत जल्द ही पूरे हो जाएँगे और टीम अंतः शार्कमेन के क्षेत्र को छोड़ सकती है। आपका अंत इस तरह कैसे हुआ? कुनोय ने उससे पूछा। मैंने उसे कम आंका। वह अभी आता ही होगा। हमें उसे बाहर निकालने का कोई रास्ता निकालना चाहिए, यांगेल ने अपनी विफलता पर शर्मिंदा होकर उत्तर दिया। कहीं से आई एक राक्षसी ने हमारी जादुई संरचना को बिगाड़ दिया है। इसे स्थापित करने में हमें थोड़ा अधिक समय लगेगा, कुनोय ने अधीरता से कहा। जो कोई बहरा नहीं था वह निचले पहाड़ से आने वाली तेज गड़गड़ाहट को सुन सकता था। शार्कमैन की भीड़ बहुत जल्द पहुंचेगी। यदि जादुई संरचना फिर से बाधित हो गई तो वे निश्चित रूप से शार्कमैन के भोजन के रूप में समाप्त हो जाएँगे। यहाँ से निकलने के बाद हम उनसे हिसाब बराबर कर लेंगे, यंगेल ने सिर हिलाया। क्यों इंतजार करना? हम अब यहाँ हिसाब बराबर कर सकते हैं, आकाश ने योगदान दिया। यांगेल ने मुड़कर देखा तो आकाश अपने काले कवच में खड़ा था। वह तुरंत गुस्से से आग बबूला हो गया। भैया, वह बहुत बड़ा शत्रु है। हमें उसे जादुई संरचना के साथ खिलवाड़ करने से रोकने के लिए जितनी जल्दी हो सके उसे बाहर निकालना चाहिए। यंगेल ने गुर्राया। हम दोनों के खिलाफ कोई भी तीन मिनट से ज्यादा नहीं टिक सकता। कुनोय को यांगेल से भी अधिक खुद पर भरोसा था। उसका कवच थोड़ा विशेष है, यंगेल ने अपने भाई को चेतावनी दी। उससे डरने की कोई जरूरत नहीं है। चल डर। कुनोय ने कोई समय बर्बाद नहीं किया। जादुई संरचना को नष्ट करने का युवक का इरादा उन्हें शार्कमैन को खिलाने की कोशिश से अलग नहीं था। कुनोय को भाड़े का सैनिक होने की नैतिकता की कोई परवाह नहीं थी। उसकी एकमात्र चिंता अपने दुश्मन को बाहर निकालना था। सी। कुनोय के शरीर से ऑबर्न की लपटें निकलीं। वे यांगेल की लपटों की तरह पवित्र नहीं दिखते थे, लेकिन उनकी तुलना में वे स्पष्ट रूप से अधिक मजबूत थे। यांगेल ने एक बार फिर खुद को सुनहरी आग में लपेट लिया। दोनों भाई एक साथ खड़े होकर पवित्र भालू में बदल गए। उनका भारी और मांसल शरीर महान शासकों को आसानी से डरा सकता था। किसी कारण से आकाश ने देखा कि जब उसका भाई आसपास था तो यांगेल की शक्ति बढ़ गई थी। उसकी आंखें भी तेज हो गई थीं। लाल भूरी लपटें और सुनहरी लपटें एक दूसरे की पूरक थीं। आकाश को तुरंत महसूस हुआ कि उनमें से दो सूर्यों की तरह एक मजबूत आभा निकल रही है। ऐसा लग रहा था कि यंगेल इस बारे में झूठ नहीं बोल रहा था कि कैसे भाई हमेशा एक दूसरे के साथ लड़ते थे। जब वे एक साथ थे तो वे अधिक मजबूत थे। छोटी लौ बेले। उस स्थिति में आकाश के पास उनसे अकेले लड़ने का कोई कारण नहीं था। आकाश ने लिटिल फ्लेम बेले को बुलाया। वह आकाश के बगल में अपने फ्लेम बेले देवी रूप में दिखाई दी। जलती हुई मेपल की पत्तियां अब उसकी पतली आकृति के चारों ओर घूम रही थीं। लिटिल फ्लेम बेले के पैरों के नीचे लगातार नई जलती हुई पत्तियां उठती रहीं। कुछ बार उसके चारों ओर चक्कर लगाने के बाद वे हवा में विलुप्त हो गए। आकाश ने फीनिक्स फ्लेम भी लॉन्च किया। रहस्यमय पंखों द्वारा इसकी पूरी शक्ति जागृत होने के बाद यह और अधिक चमकीला हो गया था। उसका रंग लगातार बदल रहा था। प्रबल लपटें उतनी सुंदर नहीं थीं। वे अंधेरे के एक मजबूत अवतार के साथ लंबी लपटों की तरह थे। उनकी शांत सतह के नीचे एक उग्र प्रकृति छिपी हुई है।
पवित्र भालू ब्रदर्स का मुख्य तत्व अग्नि था। आकाश और लिटिल फ्लेम बेले एक अग्नि दानव और एक अग्नि दानव की तरह एक साथ खड़े थे। उनका आभामंडल आवश्यक रूप से दो अर्धजानवरों से कमज़ोर नहीं था। युद्ध होने से पहले ही चार अलग अलग लपटें हवा में भयंकर रूप से टकरा रही थीं। आकाश ने लिटिल फ्लेम बेले से कहा, जब आप छोटे भाई से लड़ेंगे तो मैं बड़े भाई को संभाल लूँगा। लिटिल फ्लेम बेले ने सिर हिलाया। उसके नए जलते घूंघट के नीचे उसके अनदेखे चेहरे पर एक नेक स्वभाव था, मानो रहस्यमय पंखों ने उसे टोटेम जानवर का गौरव प्रदान कर दिया हो। कुनोय और यांगेल एक साथ ज़मीन पर कदम रख रहे थे। आकाश को शुरू में लगा कि दोनों अनाड़ी भालू बस इधर उधर खेल रहे थे, क्योंकि चारों ओर मिट्टी कीचड़ की तरह बिखर रही थी। हालाँकि कीचड़ झुलसाने वाली लपटें निकली। इनका तापमान लावा से भी ज़्यादा था। चिलचिलाती कीचड़ ज़मीन पर फैलने लगी। चिलचिलाती कीचड़ धीरे धीरे फैल रही थी, लेकिन आकाश और लिटिल फ्लेम बेले के लिए यह एक बड़ा खतरा था, क्योंकि उन्हें पता नहीं था कि यह क्या था। तार तार हुआ सामान अचानक हवा में उछल गया और एक धधकता हुआ प्राणी उसमें से कूदकर आकाश और लिटिल फ्लेम बेले पर झपटा। गंदे जीव ने अपना मुँह खोला और आकाश और लिटिल फ्लेम बेले को आग में लपेट लिया। इसके अंदर खौलता हुआ तेल भरा हुआ था। तेल की सतह पर बुलबुले लावा के पूल पर बुलबुले की तरह फूट रहे थे। प्राणी का गला किसी घाटी जितना बड़ा था। सारा स्थान उबलने से भर गया। तेल। आकाश ने टिप्पणी की, मुझे लगता है कि हम किसी तरह के डोमेन में फंस गए हैं। जीव के अंदर का हिस्सा इतना विशाल होना असंभव था। दोनों भाई स्पष्ट रूप से अपनी असली ताकत का उपयोग कर रहे थे। उबलता हुआ तेल भूस्खलन की तरह बह रहा था और पूरी जगह अब उबलती हुई पिच से बंद हो गई थी। आकाश और लिटिल फ्लेम बेले के लिए बचने का कोई रास्ता नहीं था। वे केवल रालदार सामान को अपने ऊपर आते हुए देख सकते थे। लिंग नन्ही फ्लेम बेले धीरे से रोई जब उसके पैरों के नीचे जलती हुई पत्तियाँ दिखाई दी। घाटी में पत्ते ऐसे बिखरे हुए थे, मानो तेज हवा मेपल के पेड़ों के जंगल में बह गई हो। पत्तियाँ हवा में चमकती हुई बह रही थीं। तैलीय गंदगी को देखकर पत्तियाँ उड़ गईं। जब दोनों में जोरदार भिंत हुई तो जीव का गला धमाकों से भर गया। खौलते तेल ने पूरी ज़मीन को ढक दिया था, जबकि हवा में हवा भरने के लिए पत्तियाँ बिखर रही थीं। उसके शरीर के अंदर एक विशाल जगह वाला मिट्टी जैसा प्राणी जल्द ही जलती हुई आग की लपटों के बीच मिट्टी और तारकोल के ढेर में बदल गया। जलती हुई पिचकारी ने आसपास की इमारतों और पेड़ों को छूते ही आग लगा दी। जैसे ही पूरे स्थान पर कीचड़ फैल रहा था, कुनोय और यांगेल अचानक प्रकट हुए। लाल तेल जैसी दिखने वाली लौ कुनोय थी। उसकी आग चिपचिपी और लंबे समय तक रहने वाली थी। लिटिल फ्लेम बेले द्वारा अभी अभी बिखेरने के बाद भी लाल तेल ज़मीन से रिस रहा था। इसके अलावा जिन पेड़ों में आग लगी थी, वे भी जलकर राख नहीं हुए। वे धीरे धीरे उसी लाल तेल में बदल गए और पूरे पहाड़ पर फैल गए। वह चिपचिपे ज्वार में पहाड़ से नीचे बह रही थी। पवित्र भालू का गला जल रहा है, यंगेल चिल्लाया, उसके मुँह से सुनहरी लपटें निकल रही थीं। पूरे क्षेत्र में फैला हुआ लाल तेल आग की लपटों में बदल गया, जैसे कि अभी अभी प्रज्वलित किया गया हो। आग की लपटें यांगेल की ही दिशा में दहाड़ते हुए हज़ारों अग्नि भालुओं के समान थीं। आग की लपटें लगातार विलीन होती गईं और बड़ी होती गईं।
आकाश और लिटिल फ्लेम बेले को ज्वाला के एक स्तंभ ने उड़ा दिया। विस्फोटों से पीछे हटने के बाद आकाश पहाड़ी के बीच में जा गिरा। लाल तेल तुरंत उस पर गिर गया और ऐसा लगा जैसे वह उबलते बर्तन में गिर गया हो। उसे लगभग ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी त्वचा गर्मी से फट रही थी, भले ही उसके पास एक महान स्वर्ग अग्नि बीज था। आग की लपटों ने लिटिल फ्लेम बेले को भी भस्म कर दिया। वह अब गहरे धुएँ में दिखाई नहीं दे रही थी। मेपल ब्लेज की जो पत्तियाँ उसने एकत्र की थीं, वे कुछ ही समय में धुएँ के पार छिप गईं। जब वे एक दूसरे के साथ लड़ रहे होते हैं तो वे बहुत मज़बूत होते हैं, आकाश ने सोचा। आकाश वास्तव में यांगेल की ताकत से थोड़ा आश्चर्यचकित था और जिस तरह से उनमें से एक तेल फैला रहा था जबकि दूसरा उसे प्रज्वलित कर रहा था। कॉम्बो ने उनके फायर सीड्स को पहले से भी अधिक घातक बना दिया था। आकाश की त्वचा गंभीर रूप से जली हुई थी। वह जानता था कि दुश्मन की आग में वह ठीक नहीं होगा या पुनर्जन्म नहीं लेगा, और उबलते तेल ने दर्द को सामान्य जलन से भी बदतर बना दिया था। जिन लोगों ने दोनों भाइयों को नाराज़ किया, उन्हें उनकी संयुक्त चाल के तहत बहुत नुकसान उठाना पड़ा होगा यदि वे दोनों भाइयों को हराने में विफल रहे। ब्लैक ड्रैगन सेट गायब हो गया था। आकाश केवल अपनी लपटों पर भरोसा कर सकता था। फीनिक्स ज्वाला। अनगिनत चमकते जलते हुए पंख प्रकट हो गए। उन्होंने धीरे धीरे आकाश पर उतरते हुए एक देव पक्षी की छवि बनाई। एक चमकता हुआ लबादा आकाश के कंधों पर लपेटा गया और उसके चारों ओर सुरक्षात्मक रूप से लपेटा गया। मेंटल पर डाले गए लाल तेल से उसमें आग लग गई, लेकिन मेंटल आग को आकाश के शरीर से दूर रख रहा था, जिससे काफ़ी अच्छा महसूस हुआ। आवरण पर लगे पंख अपने चारों ओर लगी आग की ऊर्जा को अवशोषित कर रहे थे। हर बार जब उन पर लाल तेल डाला गया तो पंख चमकीले हो गए। मेंटल जल्द ही अपने आप आग की लपटों में बदल गया, जिससे अत्यधिक तेज गर्मी निकलने लगी। झपकी। आकाश के चारों ओर चांदी की रोशनियों से बना बहुभुज दिखाई दिया। पतली हवा में गायब होने से पहले यह एक छोटे बिंदु में सिकुड़ गया। आकाश बहुभुज को लेकर गायब हो गया था। एक सेकंड बाद वह कुनोय के सामने फिर से प्रकट हुआ और तुरंत उस व्यक्ति पर एक अपरकट फेंक दिया। जैसे ही आकाश ने अपनी मुट्ठी पर सारा बल इकट्ठा किया, वह शानदार आवरण हवा में लहरा गया। वह धीरे धीरे भीषण आग की लपटों के बीच आकाश में उड़ने वाले एक देव पक्षी में बदल गया। धर्मात्मा पक्षी ऊँचा उड़ गया। ऐसा लग रहा था जैसे मुक्के की ताकत ने किसी धर्मात्मा जानवर को जगा दिया हो। प्रत्येक जीवित प्राणी भय से कांप रहा था क्योंकि धर्मात्मा जानवर उन जंजीरों से मुक्त हो गया था जिनसे वह बंधा हुआ था। कुनोय ने बहुत देर से प्रतिक्रिया व्यक्त की। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि आकाश इन परिस्थितियों में इतना मज़बूत पलटवार कर पाएगा। हालाँकि यंगेल कुनोय के पास खड़ा था और उसने समय पर आगे बढ़कर अपने गोल्डन बियर फ्लेश से मुक्के को रोक दिया। यांगेल सुनहरी लपटों में घिर गया क्योंकि मुक्के ने उसे आकाश में सौ मीटर तक गिरा दिया। उसकी रक्षा करने वाली सुनहरी लपटें कवच के टूटे हुए टुकड़ों की तरह गिर रही थीं। जब तक यंगेल वापस ज़मीन पर गिरा, तब तक उसकी छाती अंदर धंस चुकी थी। जब वह आकाश से अकेले लड़ रहा था, तब से भी ज़्यादा बुरी हालत में वह अब था। यंगेल के गोल्डन बियर फ्लेश ने उन्हें दृढ़ता का प्रभावशाली स्तर प्रदान किया। वह लगभग कुछ शासक स्तर के प्राणियों के बराबर था। दर्द से मुँह बनाते हुए भी वह अपने पैरों पर खड़ा होने में सक्षम था। कुनोय और यंगेल की क्षमताएँ बहुत भिन्न थीं।
यंगेल की क्षमता ने उसे सुनहरी लपटों से घिरे सुनहरे भालू में बदलने की अनुमति दी, जिससे उसे उत्कृष्ट शारीरिक शक्ति मिली। कुनोई एक जादूगर की तरह था। हालाँकि वह एक भालू में भी बदल सकता था, उसकी मुख्य क्षमता लाल तेल के रूप में अपनी अजीब अग्नि जादू का दुरुपयोग करना, अपने दुश्मनों को जलाकर मार डालना था। जैसे जैसे लाल तेल लगातार फैलता जाएगा, यांगेल की सुनहरी लपटें और कायापलट इसके साथ मज़बूत होते जाएँगे। यंगेल अपने सुनहरे भालू के मांस को कुनोई की ढाल के रूप में भी इस्तेमाल कर सकता है। तुम अपनी मौत मांग रहे हो, अपने छोटे भाई की हालत देखकर कुनोई की आँखों से क्रोध की ज्वाला फूट पड़ी। उसका शरीर गहरे लाल रंग की लपटों से घिरा हुआ था, मानो वह एक अग्नि जादूगर भालू में बदल गया हो। उसके हाथ में एक लंबी जलती हुई लाठी दिखाई दी। आकाश पर हथियार घुमाने के बाद कुनोई के पीछे एक विशाल जलता हुआ जंगल दिखाई दिया। ऊँचे ऊँचे वृक्षों का घना जंगल भयंकर आग की लपटों से भस्म हो गया। अनगिनत जानवर जो बुरी तरह जल गए थे, चिल्लाते हुए उसमें से बाहर भागे। यह कुनोई की अग्नि जादूगरी थी। उत्तरी यूरोप में भालू सभी जानवरों के राजा थे, जो जंगलों पर शासन करते थे। अपनी अग्नि जादूटोना में महारत हासिल करने के लिए कुनोई अक्सर जंगली जंगलों को आग की लपटों के समुद्र में बदल देता था और सभी जीवित प्राणियों को जलती हुई भूमि के अंदर फंसा देता था। अग्नि में आहुति दिया गया प्रत्येक जीवन उसका योद्धा बनेगा। आकाश ने अजीब दिखने वाले जानवरों को देखा जो जलते हुए जंगल से बाहर निकलते हुए मृगतृष्णा की तरह कहीं से आ गए थे। उनमें भेड़िए थे जिनके शरीर का केवल आधा हिस्सा बचा था, बैल थे जिनके केवल हड्डियाँ बची थीं, हिरण जिनके चेहरे जले हुए थे जिन्हें पहचाना नहीं जा सकता था, और जले हुए मांस वाले बाघ थे। वे सभी कुनोई के आदेश के तहत जलते जंगल से बाहर निकल रहे थे। वे न तो घबराए हुए थे और न ही डरे हुए थे, क्योंकि वे आग से बच नहीं रहे थे। वे एक तीव्र दुष्ट आभा भी उत्सर्जित कर रहे थे। उनकी आँखें घृणा से और उनके सामने आने वाले हर जीवित प्राणी तक पीड़ा पहुँचाने की इच्छा से भरी थीं। अपने सामने का दृश्य देखने के बाद आकाश को यकीन हो गया कि दोनों भाई अच्छे इंसान नहीं हैं। जो जानवर जलते हुए जंगल से बाहर भाग रहे थे, वे सच्चे मरे हुए भी नहीं थे। वे आग के समुद्र में लगातार प्रताड़ित किए जा रहे जीवित नमूनों की तरह थे। वे तब तक बंधे रहे जब तक उन्हें अपनी नफरत को दूर करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। पहाड़ को जलाना इतना गंभीर मामला है कि जिम्मेदार व्यक्ति को जीवन भर के लिए कैद कर दिया जाए। आपके देश में वास्तव में कोई बुनियादी शालीनता नहीं है अगर वह आप जैसे घटिया लोगों को नियंत्रित नहीं करता है। आकाश एक कदम पीछे हट गया। जिन जानवरों की आग में बलि दी गई थी, वे मरे हुए जानवरों से भी अधिक डरावने थे। यहाँ तक कि मरे हुए लोगों में भी इतनी तीव्र घृणा नहीं थी। जानवरों की आँखों में देखने से भी आकाश को ऐसा महसूस हुआ जैसे वह जलकर राख हो जाएगा। आपके लोग जानवरों के मांस की बनावट को बेहतर बनाने के लिए उन्हें ज़िंदा भूनते हैं। तुम्हें हमें डांटने का क्या अधिकार है? इसके अलावा जंगल मेरी संपत्ति थे। मुझे जानवरों को जीवित रहने देने या उन्हें बलि में बदलने का अधिकार है, उन्होंने तिरस्कारपूर्वक उत्तर दिया। आग जादू करने वाले जानवर। वे राक्षस प्राणियों के बजाय सामान्य जानवर हुआ करते थे, लेकिन आग की लपटों में बलि चढ़ाने के बाद दुष्ट जादू ने उन्हें एक भयानक सेना में बदल दिया था और पवित्र भालू के दास योद्धा बन गए थे। उन्होंने आकाश पर अपनी नज़रें गड़ा दी और कुनोई के आदेश पर उस पर धावा बोल दिया। भेड़िया जिसका आधा शरीर ही बचा था, आकाश पर झपटा। उसके पंजों की ताकत एकदम चौंकाने वाली थी। आकाश की रक्षा करने वाला क्रिस्टल दांतों का घेरा अग्नि जादू भेड़िया जानवर के एक भी वार का सामना करने में विफल रहा।
पीछे हटते समय अचानक आकाश के पैरों के नीचे लाल तेल उभर आया। एक गंदा चूहा दानव ज़मीन से निकला और आकाश के घुटने पर टूट पड़ा। आकाश ने तेज़ी से अपने पैरों के चारों ओर लपेटने और उनकी रक्षा करने के लिए क्रिस्टल दांतों का घेरा इकट्ठा किया। उसने अपना पैर उठाया और चूहे जैसे राक्षस पर ज़ोर से प्रहार किया, जिससे उसकी खोपड़ी टूट गई। एक जलता हुआ बैल चिल्लाया और दूसरी दिशा से आकाश पर हमला कर दिया। उसकी घृणित दृष्टि इतनी तीव्र थी कि कोई भी व्यक्ति वहीं रुक जाए। यह ऐसा था जैसे कोई प्राणी उन्माद में किसी को नीचे गिराकर उन दोनों को आग लगाने की कोशिश कर रहा हो। सांड आकाश से टकराने वाला नहीं था। वह उस पर लगी आग को आकाश तक फैलाने की कोशिश कर रहा था ताकि वह भी आग से जलने का दर्द महसूस कर सके। यह दर्द कोई सामान्य इंसान नहीं झेल सकता। आग की लपटें किसी व्यक्ति के मन और आत्मा को भी जला सकती हैं। आकाश को पता था कि बात यह नहीं थी कि आग का तापमान कितना अधिक था। यह उत्तरी यूरोप का एक प्राचीन जादूटोना था। यह अपनी नफरत और डर फैलाने के लिए बलि चढ़ाए गए जानवरों का दुरुपयोग कर रहा था। आकाश बैल की नज़र से मुक्त नहीं हो सका। यहाँ तक कि एक छोटी सी लोमड़ी की आग भी आकाश को आसानी से चोट पहुँचा सकती थी, भले ही उसके पास एक महान स्वर्ग अग्नि बीज था। जलते जंगल में आकाश बिल्कुल आम इंसान की तरह था। इसके विपरीत जो जानवर आग में मर गए थे, वे अजीब क्षमताओं वाले राक्षसों की तरह थे। आज तक कोई भी जीवित व्यक्ति जंगल से बाहर नहीं आया है। दर्द का स्वाद चखें, क्योंकि यह आपकी कल्पना से अधिक समय तक रहेगा, कुनोय पागलों की तरह हंसने लगा। आकाश जलते हुए जानवरों से घिरा हुआ था। यह संभवतः कुनोय का निरपेक्ष डोमेन था। कुनोय और आकाश के बीच ताकत का अंतर अब कोई मायने नहीं रखता। एक बार निरपेक्ष डोमेन स्थापित हो जाने के बाद दुश्मन को इसमें नियमों का पालन करना पड़ता था। हालाँकि एक निरपेक्ष डोमेन आवश्यक रूप से अजेय नहीं था। इसे तोड़ने के तरीके थे। आकाश इस बार अपनी पार्श्विक शक्ति पर भरोसा नहीं कर सका। उन्हें शांति से एब्सोल्यूट डोमेन की कमजोरी का पता लगाना था। शांत कल्पना, शांत होने की कोशिश कर रहे आकाश के दिमाग में एक आवाज़ गूंजी। आवाज़ आकाश को बेहद परिचित थी। यह जिनक्सिया था। आकाश प्रचंड लपटों और जले हुए जानवरों से घिरा हुआ था जिसे पहचाना नहीं जा सकता था, लेकिन झिनक्सिया की आवाज़ सुनने के बाद अचानक उसे अपने चारों ओर एक सुखद हवा का झोंका महसूस हुआ। भयावह दृश्य तेज़ी से बदल रहा था, जैसे किसी जादुई झटके ने मौत और विनाश की पेंटिंग को एक शांत और शांतिपूर्ण ड्राइंग में बदल दिया हो। क्रूर जानवर, झुलसा देने वाली लपटें और पीड़ा की चीखें गायब हो गईं। आकाश शांत हो सका। दुष्ट जानवर अपने दर्द के साथ गायब हो गए थे। मुझे डर है कि आपकी छोटी सी चाल ने काम करना बंद कर दिया है, आकाश ने कुनोई की ओर देखते हुए मुस्कुराते हुए कहा। कुनो अपोप्लेक्टिक था। किस प्रकार का जादू संभवतः उसके अग्नि जादू को बुलबुले में बदल सकता है? आग का जादू सिर्फ़ एक भ्रम नहीं था, यह वास्तव में एक सम्मन मंत्र के समान था। यह सबसे शक्तिशाली सुपर जादूगरों को भी यातना देने के लिए पर्याप्त शक्तिशाली था। कुनोय ने दूसरी ओर देखा और एक सुंदर महिला को एक गेंडा पर सवार देखा। उसके सीधे गहरे भूरे बाल उसकी कमर तक लटक रहे थे। उसकी झांटें उसके कानों के किनारे तक सजी हुई थीं, जिससे उसका सुंदर चेहरा सामने आ रहा था। ओल्ड सैंटेल उसे बाहर ले जाओ, कुनोय ने झिनक्सिया की ओर इशारा करते हुए गुर्राया। वह महिला स्पष्ट रूप से एक मानसिक जादूगरनी थी, जिसने कुछ गुप्त कला में महारत हासिल कर ली थी, जिसने आसानी से उसके निरपेक्ष डोमेन को रद्द कर दिया था। चिंता मत करो, यह सिर्फ़ एक युवा महिला है, बूढ़ा सैंटेल आगे बढ़ा।
जब उसने रेडियंस यूनिकॉर्न जिनक्सिया पर सवार होकर करीब से देखा तो वह चौंक गया। यह यूरोप का एक दुर्लभ पवित्र जानवर था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि रेडियंस यूनिकॉर्न उसके अनुबंधित जानवर के बजाय महज उसकी सवारी थी। आपको एक प्रसिद्ध कुल से होना चाहिए। उत्तरी पवित्र भालू बिना किसी कारण के लोगों को नाराज करना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप हमारे साथ जो चाहें कर सकते हैं। मुझे दिखाओ कि तुम्हारे जैसी युवा महिला के पास क्या है। बूढ़े सेंटेल ने आत्मविश्वास भरी मुस्कान के साथ कहा, मानो वह उस युवती को सिखा रहा हो कि उसे कैसे व्यवहार करना चाहिए। रेडियंस यूनिकॉर्न ओल्ड सेंटेल के पास पहुंचा, उसके खुर जमीन पर लयबद्ध तरीके से थपथपा रहे थे। जिनक्सिया भी ओल्ड सेंटेल को देख रही थी। बूढ़े व्यक्ति को तुरंत ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई बहुत बड़ा पहाड़ उसके ऊपर गिर रहा हो। वह जितनी करीब आती गई, दबाव उतना ही मजबूत होता गया। अंत में जैसे ही जिनक्सिया उसके सामने आया, ओल्ड सेंटेल पसीने से लथपथ होकर घुटनों के बल गिर गया। चाहे उसने कितनी भी कोशिश की हो, वह अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सका। सेंटेल, तुम क्या कर रहे हो? यंगेल उस पर चिल्लाया। सेंटेल महिला के सामने घुटने क्यों टेक रहा था? वह इतना मंदबुद्धि कब से हो गया? ऐसे महत्वपूर्ण समय में ऐसा क्यों होना पड़ा? मदद करो, मेरी मदद करो। बूढ़े सेंटेल को बुरी तरह पसीना आ रहा था। उसका चेहरा और कपड़े पूरी तरह भीग चुके थे। वह अपना मुंह खोलने और दूसरों से मदद मांगने की पूरी कोशिश कर रहा था। गुआन सोंगड़ी और उनके चाचा ओल्ड सेंटेल के सबसे करीबी थे। उन्हें कोई अंदाजा नहीं था कि क्या हुआ था। उनके पीछे तीन पवित्र भालू अभिजात वर्ग तुरंत उनकी सहायता के लिए ओल्ड सेंटेल की ओर दौड़े। वे सभी सुपर जादूगर थे। जैसे ही अभिजात वर्ग ने लगातार उनमें अपनी ऊर्जा डाली, उनके चारों ओर कई चमकदार सितारा महल दिखाई दिए। जैसे ही उनके सितारा महलों का आखिरी सितारा जगमगा उठा, उनकी आभा काफी बढ़ गई। वैक्यूम तूफान। यह एक सुपर वाइन स्पेल था। तूफान की एक भयानक आंख उनके ऊपर प्रकट हुई और हवा को खींचकर एक विशाल बवंडर का रूप ले लिया। हवा तेज और शक्तिशाली थी। वैक्यूम स्टॉर्म सीधे जिनक्सिया के ऊपर चला गया। शत्रु के जादू को दबाने में मानसिक तत्व प्रभावी था, लेकिन अधिकांश मानसिक जादूगर एक साथ दो या दो से अधिक लोगों को दबाने के लिए संघर्ष करेंगे। यह एक साथ कई काम करने की कोशिश करने जैसा था। उन सभी पर ध्यान केंद्रित करना कठिन था। ओल्ड सेंटेल को एहसास हुआ कि वह महिला उससे भी अधिक मजबूत मानसिक जादूगरनी थी। उसे यकीन नहीं था कि उसकी मदद करने वाले अन्य लोग उसे हरा सकते हैं। हालांकि उसे उसका ध्यान भटकाने के लिए बस उनकी मदद की जरूरत थी। एक बार जब महिला का ध्यान भटक गया तो उसने उस पर जो भारी दबाव डाला था वह बहुत कमजोर हो गया, जिससे ओल्ड सेंटेल उसके नियंत्रण से मुक्त हो गया। दुर्भाग्य से ओल्ड सेंटेल भूल गया था कि रेडियंस यूनिकॉर्न एक पवित्र जानवर था और कुछ शासक स्तर के प्राणियों से अधिक मजबूत था। रेडियंस यूनिकॉर्न ने अपना सिर उठाया और अपने सींग से एक मजबूत किरण निकाली। किरण आकाश में उड़ गई और तूफान की आंख से टकराई। बवंडर अपने आधार से शुरू होकर गायब हो गया। तेज हवा तब खत्म हो गई जब यह जिनक्सिया से 50 मीटर से भी कम दूरी पर थी। इसके अलावा रेडियंस यूनिकॉर्न ने अपने अगले पैरों को ऊपर उठाया और जमीन पर पैर पटका। घने चांदी के रून उसके और उसके सवार के करीब दिखाई दिए। दो अन्य सुपर मंत्र शिनक्सिया की ओर बढ़ रहे थे।
रून्स जो दरारों की तरह ज़मीन पर फैल गए थे, उन्होंने सुरक्षा के घेरे बना लिए थे, जो उसके चारों ओर दीवारों की तरह उभर रहे थे। रूनिक वॉल्स ने जिनक्सिया को हर उस शक्तिशाली जादू से बचाया जो उसे निशाना बना रहा था। हर बार जब वे जादू रोकते हैं तो रून थोड़ा मंद हो जाते हैं। हालाँकि तीन सुपर जादूगर निराशा से अभिभूत हो गए जब उन्होंने देखा कि उनके तीन सुपर मंत्रों ने रून्स के पहले चक्र को भी रद्द नहीं किया, केवल कई रून्स की चमक बंद हो गई। उन्होंने हार स्वीकार करने को तैयार न होते हुए जिनक्सिया और रेडियंस यूनिकॉर्न पर फिर से हमला किया, लेकिन दानव जजमेंट तलवार सहित कई मज़बूत सुपर मंत्रों के साथ हमला करने के बाद उन्होंने केवल पहली दीवार के रून्स को ही बाहर निकाला था। समस्या यह थी कि महिला के पैरों के नीचे कम से कम एक दर्जन वृत्त थे। उसकी रक्षा को भेदने में उन्हें कितना समय लगेगा? बूढ़ा सेंटेल केवल घुटनों के बल ज़मीन पर पड़ा रह सकता था। आखिरकार उसे एहसास हुआ कि महिला कितनी मज़बूत थी। वह पूरी तरह से उसकी लीग से बाहर थी। आकाश ने जिनक्सिया की ओर रुख किया। वह उसकी रक्षा करने जा रहा था जब उसने ओल्ड सेंटेल को उसकी ओर बढ़ते देखा, लेकिन यह पता चला कि ओल्ड सेंटेल ही नुकसान में था। यह देखकर आकाश को राहत मिली। जिनक्सिया को अब उसकी सुरक्षा की पहले जैसी ज़रूरत नहीं रही। आकाश कुनॉय के करीब आ गया, जो अभी भी अग्नि जादू का उपयोग कर रहा था। उन्होंने देखा कि कुनॉय अपने फायर टोनेटोटके को रद्द करने के बाद लगातार पीछे हट रहा था, ज़ाहिर तौर पर यांगेल के पीछे छिपने की योजना बना रहा था। हालाँकि यंगेल को उसके पूर्ण चरण में लिटिल फ्लेम बेले द्वारा बुरी तरह पीटा गया था। उसके पास अपने भाई की रक्षा करने का समय नहीं था। जब उसने पहले आकाश से लड़ाई की थी तो वह पहले ही घायल हो चुका था, अन्यथा लिटिल फ्लेम बेले के खिलाफ लड़ाई में वह अधिक समय तक टिक सकता था। छाया थी आकाश ने हाथ हिलाया। कुनोई के पैरों के नीचे गहरे रंग के कांटे बड़े सांपों की तरह रेंगने लगे और उसे आकाश की ओर खींचने से पहले उसके पैरों के चारों ओर लिपट गए। कुनोय आश्चर्यजनक रूप से फुर्तीला था। वह प्रभावशाली गति से उन ऊँटकतारों को काटने और उनसे बचने में सक्षम था जो उसे बाँध रहे थे। क्या तुम्हें लगता है कि मैं केवल जादू टोना जानता हूँ? कुनोई की गति बढ़ती रही धीरे धीरे वह अपने पीछे और भी अधिक छवियाँ छोड़ गया। थीस्ल उसे पकड़ने के लिए संघर्ष कर रहे थे। वह पीछे हटने के बजाय अचानक आकाश की ओर मुड़ गया। वह ऊँटक तारों के घेरे से मुक्त हो गया और जवाबी हमला शुरू कर दिया। उसकी गति इतनी तेज थी कि आकाश को केवल भूरा धुंधलापन ही दिखाई दे रहा था। उसके हाथ भी नुकीले पंजों में बदल गए थे, जिन्हें वह अब आकाश के चेहरे पर घुमा रहा था। दानव न्याय तलवार तलवार फ्रेम। प्रकाश की चकाचौंध कर देने वाली किरणों से बनी दो भारी तलवारें आकाश के सामने आपस में टकरा रही थीं। मानो दो प्राचीन देवताओं ने आकाश की रक्षा के लिए अपनी तलवारें आकाश के सामने रख दी हों। कुनोय ने दानव न्याय तलवारों पर अपने पंजों से प्रहार किया। तलवारें टुकड़े टुकड़े हो गईं, लेकिन जलती रोशनी के कारण कुनोय को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। आकाश ने झाओ मान्यन पर नज़र डाली, जो ठीक समय पर आ गया था। झाओ मान्यन ने आश्चर्य से कुनोय का अध्ययन किया। एक शुद्ध रक्षात्मक जादूगर के रूप में किसी के लिए एक ही झटके में उसकी रक्षा को तोड़ना दुर्लभ था। दानव न्याय तलवार फ्रेम केवल एक सामान्य रक्षात्मक मंत्र नहीं था। झाओ मान्यन ने कहा, आप भाग्यशाली हैं कि मैं समय पर आ गया, अन्यथा वह थप्पड़ आपके चेहरे को लहूलुहान कर देने वाला था। आकाश ने सिर हिलाया। उन्होंने कुनोय को कमतर आका था। घातक पलटवार से उसे आश्चर्यचकित करने के लिए उस व्यक्ति ने दिखावा किया था कि वह करीबी मुकाबले में अच्छा नहीं है।
यदि वे इतने लापरवाह होते तो अधिकांश सुपर जादूगर मर गए होते। आकाश, हमें इस जगह को छोड़ने के लिए उनके जादुई फॉर्मेशन का उपयोग करना होगा। पूरा फेंघे माउंटेन सिटी अब शार्कमैन से घिरा हुआ है, झाओ मान्यन ने उन्हें सूचित किया। आकाश ने उत्तर दिया, उनकी जादुई संरचना में केवल आठ लोग ही समा सकते हैं। क्या? उनके समूह में स्पष्ट रूप से आठ से अधिक लोग हैं। झाओ मान्यन ने शपथ ली। वाक्य खत्म करने के बाद उसे तुरंत सच्चाई का एहसास हुआ और वह तिरस्कारपूर्ण दिखने से खुद को नहीं रोक सका। उन्होंने सोचा था कि नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स एक प्रसिद्ध संगठन है जो बुनियादी नैतिकता का सम्मान करेगा, लेकिन यह पता चला कि ये लोग डाकुओं से अलग नहीं थे। यह बिल्कुल स्पष्ट था कि नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स क्या योजना बना रहे थे। वे मुख्य सदस्यों में से आठ को सवारी पर ले जाने वाले थे और बाकियों को शार्कमैन द्वारा खाए जाने के लिए छोड़ देंगे। दुर्भाग्य से आकाश के हस्तक्षेप के कारण नॉर्दर्न सेक्रेड ब्रदर्स को अब उनकी इच्छा पूरी नहीं होगी। आकाश के ग्रुप में अपास समेत छह लोग थे। वे केवल उत्तरी पवित्र भालू के दो लोगों को अपने साथ ले जा सकते थे, जिन्हें बाद में अधिकारियों को सौंप दिया जाएगा। क्या उन्होंने सोचा था कि इतनी मूल्यवान चीज चुराने के बाद वे चीन से बाहर आराम से यात्रा कर सकेंगे? उन्हें बस खुद को साफ कर लेना चाहिए और जेल भेजे जाने के लिए तैयार रहना चाहिए। तुम्हारे पास कुछ तेज पंजे हैं। मुझे आश्चर्य है कि क्या वे मुझसे बेहतर हैं, आकाश मुस्कुराया। उसने तेजी से ब्लैक ड्रैगन स्लीव्स निकाली, जिसके नुकीले पंजे उसकी उंगलियों से चिपके हुए थे। पंजे ओब्सीडियन थे और भयभीत करने वाले ढंग से टिमटिमाते थे। पहनने योग्य जादुई उपकरण का एक टुकड़ा। जब कुनोय ने आकाश की स्लीव्स देखी तो उसकी आंखें लालच से चमक उठीं। वे एक दुर्लभ प्रकार के जादुई उपकरण थे। न केवल वे किसी व्यक्ति के जीवित रहने की संभावना को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं, बल्कि उनका उपयोग दुश्मन को तब घातक झटका देने के लिए भी किया जा सकता है जब उन्हें इसकी बिल्कुल भी उम्मीद न हो। कुनोय को उम्मीद नहीं थी कि उस युवक के पास इतनी सारी कीमती चीजें होंगी। यह निश्चित रूप से बताता है कि उनमें उन्हें चुनौती देने की हिम्मत क्यों थी। एक गहरी आभा धुंध की तरह हवा में छा गई और क्षेत्र में दृश्यता कम हो गई। कुनोय के पैरों के नीचे गहरा ठंडा पानी बढ़ रहा था, चिपचिपा पानी उसके नीचे लहरा रहा था। ऐसा लगा मानो वह किसी अंधेरे दलदल में गिर गया हो। भयानक और भ्रमित करने वाले माहौल के कारण यह बताना असंभव हो गया कि कौन सी दिशा थी। धुएं का एक काला गुबार अचानक कुनोय के पीछे एक पतली आकृति में बदल गया। उसने अपने पंजे ऊंचे उठाए और भयानक मुस्कान बिखेरी। मुझ पर घात लगाने की कोशिश कर रहे हो? कुनोय ने चक्कर लगाया और अपने पंजे आकाश की पसलियों में घुसा दिए। कुनोय ने दुबले पतले शरीर को ऊपर उठाया। उसके पैर जमीन से ऊपर लटक रहे थे और वह धीरे धीरे अपना असली रूप प्रकट कर रहा था। यह एक बेकार चाल के अलावा और कुछ नहीं है। उत्तरी पवित्र भालू आपकी सोच से कहीं ज्यादा ताकतवर हैं, कुनोय ने गुर्राया। यह सुनिश्चित करने के लिए कि वह मर चुका है, उसने आकाश की पसलियों में पंजे गहराई तक घुसा दिए। कुनोय ने आकाश की ओर देखा। वह आकाश के चेहरे पर दर्द की टेढ़ी मेढ़ी अभिव्यक्ति देखने की उम्मीद कर रहा था। पवित्र भालू पंजे भालू जादूगर जनजाति का सबसे घातक हथियार थे। कई बचाव उनके सामने कागज के टुकड़ों की तरह थे। हालांकि आकाश के चेहरे पर अब भी वही मुस्कान थी। उसे सीने में सूली पर चढ़ा दिया गया और हवा में उठा दिया गया, लेकिन मुस्कुराहट अपरिवर्तित रही। कुनोय स्तब्ध रह गया। आकाश का शरीर अचानक काले धुएं में बिखर गया, जैसे काली स्याही पानी को छूकर झील में मिल जाए। यह कैसे संभव है?
यह स्पष्ट रूप से ठोस था। कुनोय चिल्लाया। वह कोई अनुभवहीन जादूगर नहीं था जिसे दुश्मन आसानी से धोखा दे सके, न ही वह किसी धोखेबाज को असली दुश्मन समझने की भूल करेगा। जिस आकृति पर उसने वार किया, वह स्पष्ट रूप से आकाश का असली रूप था। यह धुएँ के गुबार की तरह कैसे बिखर गया? ऐसा कौन सा जादू है जो किसी व्यक्ति को धुएँ में बदल सकता है? एक ठंडी झिलमिलाहट झील के पार चली गई। आकाश फिर से रोशनी के किनारे पर प्रकट हुआ। उसकी पीठ ठंडी और अंधेरी थी, मानो अंधेरे में मंडरा रही कोई खूनी योगिनी हो। कुनोई की पीठ पर पंजों के पाँच निशान काटे गए थे। अपने अर्धजानवर रूप में उनका बचाव उत्कृष्ट था, फिर भी यह आकाश के पंजे के सामने कागज़ के टुकड़े की तरह था। मरना कुनोय ने गुर्राया। उसने अपने पंजे मोड़े और आकाश पर ज्वाला के छल्ले दागे। वह अपना आपा खोने के बाद एक उग्र भालू तानाशाह में बदल गया था, जो नारकीय आग के साम्राज्य को स्थापित करने की कोशिश कर रहा था। जैसे ही आग की लपटें आकाश के करीब आईं, आकाश की आकृति एक बार फिर हवा में बिखर गई। ऐसा लग रहा था जैसे वह तुरंत काली धुंध से प्रकट हो सकता है और हर जगह हो सकता है, जैसे कि धुंध में व्यवस्था पर उसका पूरा नियंत्रण हो। आग की लपटों की तीव्रता के बावजूद काली धुंध छाई रही। इसका प्रभाव क्षेत्र कुनोई की कल्पना से कहीं अधिक था और उसकी लपटें इसका केवल एक छोटा सा हिस्सा ही जला रही थीं। वे पूर्ण अंधकार में जुगनू की तरह महत्वहीन थे। क्या यह छाया तत्व है? अंतरिक्ष तत्व? नहीं, यह अराजकता तत्व है। तुम चुभते हो मेरा मज़ाक उड़ाने के लिए इन उबाऊ तरकीबों का इस्तेमाल करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? कुनो क्रोधित हो गया। आखिरकार उसे एहसास हुआ कि उसका दुश्मन क्या कर रहा था। उन्होंने उस घटना की प्रकृति का पता लगा लिया था जो घटित हो रही थी और उचित कदम के साथ इसे सुलझा लिया था, लेकिन परिणाम बिल्कुल विपरीत था। यह अराजकता तत्व का स्वभाव मात्र था। यह एक जोकर की तरह जादू का करतब दिखाने जैसा था। लोग पहले तो इस पर आश्चर्य करेंगे, लेकिन अंत में यह सिर्फ़ एक भ्रामक चाल थी। इसकी तुलना वास्तविक सौदे से कभी नहीं की जा सकती। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स की कायापलट क्षमता असली सौदा थी। कुनोय शांत हो गए। उसने अकारण परछाइयों पर आक्रमण नहीं किया। वह जानता था कि उसका दुश्मन लगातार उस पर धुएँ वाले हथगोले फेंक रहा था। उसे बस दुश्मन की चाल की प्रकृति को पहचानना था। रहस्य था। दलदल की सतह पर दर्पण। कीचड़ भरा दलदल प्रतिबिंबित नहीं लग रहा था, लेकिन वास्तव में यह चिकनी सतह के बिना एक विशाल दर्पण था। हर बार जब वह उस धोखेबाज पर हमला करता था जो उसे वास्तविक दिखता था तो असली दुश्मन वास्तव में दर्पण के दूसरी तरफ़ था। इसलिए असली दुश्मन का स्थान था। कुनोय ने उसके पैरों की ओर देखा। उसने वास्तव में दलदल के नीचे एक आकृति देखी। इसकी गतिविधियाँ फैलते धुएँ के साथ तालमेल में थीं। दूसरे शब्दों में, उसका दुश्मन हमेशा से दलदल में छिपा हुआ था। वह अपनी परछाई दिखाकर कुनोय को धोखा दे रहा था। यही कारण था कि वह धुएँ के गुबार की तरह इतने अजीब तरीके से बिखर सकता था। कुनोय मन ही मन बुरी तरह हंस रहा था, लेकिन उसने दिखावा किया कि उसे अभी भी स्थिति के बारे में कोई जानकारी नहीं है।
आकाश उसके करीब आएगा तो वह अपने दुश्मन पर घातक प्रहार करने के लिए तैयार था। मरना। कुनोय को अंततः अपना अवसर मिल गया। जब आकाश ने वही हमला दोहराया तो उसने आकाश की पसलियों को निशाना बनाया। हालाँकि इस बार कुनोय सीधे आकाश की छाती में छुरा घोंपने वाला था और उसे टुकड़े टुकड़े कर देने वाला था। उस आदमी ने उनका समय बर्बाद किया और उन्हें अपमानित किया। यदि वे उत्तरी यूरोप में होते तो उनकी कई बार मृत्यु हो गई होती। पूरे देशों को उत्तरी पवित्र भालुओं का सम्मान करना था। इस पीले बंदर ने सोचा कि वह कौन है। जब कुनोय ने सुना और महसूस किया कि उसके पंजे मांस और हड्डियों में चुभ रहे हैं तो वह ज़ोर से हंसने लगा। उसे यह स्वीकार करना पड़ा कि आकाश जैसे कष्टकारी शत्रु से उसका सामना हुए बहुत समय हो गया है। उस युवक ने कुछ चालें चलीं, लेकिन अंत में वह अपने अहंकार के कारण हार गया। हर व्यक्ति धोखेबाज नहीं हो सकता। उचित कौशल और बुद्धिमत्ता के बिना वे केवल स्वयं को ही मार डालेंगे। कुनोय ने आकाश को इस तरह उठाया जैसे कोई योद्धा युद्ध में लूटी गई संपत्ति का प्रदर्शन कर रहा हो। उसने दुश्मन का खून अपने ऊपर बहने दिया, जिससे वह भयानक और बेजोड़ दिखने लगा। हाँ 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 हाँ। कुनोय अंधेरे के दलदल से बाहर चला गया। वह आकाश को अपने दोस्तों के सामने ज़मीन पर फेंकने जा रहा था ताकि वे उत्तरी पवित्र भालू के खिलाफ जाने के परिणाम देख सकें। जीर्णशीर्ण नर्सरी घर धीरे धीरे दिखाई देने लगा, जिसमें मुख्य इमारतें, उद्यान, गतिविधि केंद्र और पैदल पथ वाले जंगल शामिल थे। हालाँकि जब कुनोय नर्सरी होम के करीब पहुँचे तो उन्हें एहसास हुआ कि सब कुछ उल्टा हो गया था। मुख्य इमारतें, उद्यान, गतिविधि केंद्र और जंगल सभी उल्टे थे। कुनोय ने भौहें सिकोड़ लीं और अचानक उन्हें कुछ एहसास हुआ। उसने नज़र उठाकर देखा, जिस शव को वह अपने सिर के ऊपर ले जा रहा था, उसके चेहरे पर दर्द का कोई निशान नहीं दिख रहा था। इसमें पहले जैसी ही आत्मविश्वास भरी मुस्कान थी। कुनोय तुरंत डर से कांप उठा। जैसे जैसे वह आगे बढ़ता गया, निकट दूरी पर सब कुछ बेहद वास्तविक लग रहा था। यह पता चला कि उसके आसपास की चीजों के बजाय वह उल्टा लटका हुआ था। वह युद्ध की लूट का माल लेकर अंधेरे के दलदल से बाहर नहीं आया था। उसकी जगह उसका दुश्मन उसे ले जा रहा था। आकाश के शरीर से खून नहीं बह रहा था। यह उसके अपने शरीर पर एक चौंकाने वाले घाव से उत्पन्न हो रहा था। उसका खून लगातार बह रहा था। क्या हो रहा है? वास्तव में क्या हुआ? कुनोय को कोई दर्द महसूस नहीं हो रहा था। उसे बड़ा सदमा लगा। सब कुछ उल्टा क्यों है? यह हो सकता है। उसका अनुमान गलत था। आप बहुत चौकस थे, लेकिन आप खुद के बजाय केवल अपने आसपास और मुझे देख रहे थे। आप यह महसूस करने में असफल रहे कि आप भी प्रतिबिंब के अंदर थे। आकाश ने समझाया, वह अच्छी तरह जानता था कि कुनोय कितना हैरान था। कुनोय को अपनी रीढ़ की हड्डी में तेज ठंडक महसूस हुई। यहाँ तक कि उसकी आत्मा भी ठिठुर रही थी। आकाश की बातें सुनकर आखिरकार उसे अपनी गंभीर गलती का एहसास हुआ। वह आकाश को मारने में असफल नहीं हुआ क्योंकि वह सही लक्ष्य पर हमला नहीं कर रहा था, बल्कि इसलिए क्योंकि उसके प्रतिबिंब के अंदर फंसने के बाद उसके सभी हमले नकली थे। यह मानव स्वभाव के बारे में एक दिलचस्प तथ्य था। जब कोई व्यक्ति फंस जाता था तो वे अपने बंधनों से मुक्त होने और उन्हें फंसाने वाले अपराधी को मारने की हर संभव कोशिश करते थे। हालाँकि यदि आपने किसी को फंसाया है, लेकिन उन्हें ऐसा महसूस कराया है कि वे अभी भी स्वतंत्र रूप से घूम सकते हैं तो वे पूरी तरह से भूल जाएँगे कि वे अभी भी पिंजरे के अंदर हैं।
वे अपना ध्यान और क्रोध केवल अपने आसपास की चीजों पर केंद्रित करेंगे। यह बिल्कुल वही चाल थी जो आकाश ने इस्तेमाल की थी। हालाँकि सबसे महत्वपूर्ण बात यह थी कि कुनो को जाल की प्रकृति का एहसास नहीं हुआ क्योंकि उसने आकाश की क्षमताओं को कम आंका था। अंतरिक्ष तत्व, छाया तत्व, अराजकता तत्व, आकाश की अप्रत्याशित काले धुएँ में बदलने की क्षमता वास्तव में छाया तत्व थी। जिस तरह से उसने दलदल से एक प्रलोभन निकालने के लिए जादू के क्रम में हेरफेर किया, वह कैओस तत्व की शक्ति थी। उन्होंने क्षेत्र का क्लोन बनाने और कुनोय को यह वास्तविक मानने के लिए अंतरिक्ष और अराजकता तत्वों का उपयोग किया था। उन्होंने केवल अंतरिक्ष, छाया या अराजकता तत्वों का उपयोग नहीं किया। वह मैजिक फ्यूजन का उपयोग कर रहा था। यह अंतरिक्ष, छाया और अराजकता तत्वों का संयोजन था। बेजियांग डार्क मटेरियल के माध्यम से अराजकता और छाया तत्वों को मिलाकर धुएँ में बदलने में सक्षम था। आकाश ने उस क्षमता पर पूरी तरह से महारत हासिल कर ली थी और वह उसमें और भी बेहतर था। वह मैजिक फ्यूजन का उपयोग करके इसे अंतरिक्ष तत्व के साथ भी जोड़ सकता है। इसलिए आकाश की चाल को शायद कोई भी नहीं समझ सका। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के बाकी सदस्य ठंडे पसीने से लथपथ थे जब उन्होंने आकाश को खून से लथपथ कुनोय को ले जाते देखा। उनके नेता हार गए। इससे पहले कि वे सदमे से उबर पाते, एक जला हुआ शरीर आसमान से जमीन पर पटक गया। सभी ने इसे देखा और महसूस किया कि यह यांगेल था जो हांफते हुए अपनी आखिरी साँसें ले रहा था। हवा में बिखरी खूबसूरत मेपल की पत्तियों से घिरी एक चमकदार आग नीचे चमक रही थी। उनके बीच में एक दुबली पतली आकृति किसी कुलीन साम्राज्ञी की तरह खड़ी थी। यंगेल हार गया था, भले ही उसका दुश्मन भी अग्नि तत्व का उपयोग कर रहा था। दो पवित्र भालू भाई बुरी तरह हार गए थे। अन्य सदस्यों को ऐसा महसूस हुआ मानो उन पर आसमान टूट पड़ा हो। शेष लोग अपने लिए जगह सुरक्षित करने के लिए अवचेतन रूप से टेलीपोर्टेशन पोर्टल की ओर भागे। आकाश गुआन सोंगड़ी के पास गया और मुस्कुराते हुए पूछा, वह कहाँ है? अगर मैं इसे तुम्हें दे दूँ तो क्या तुम मुझे और मेरे चाचा को अपने साथ लाओगे? हम भी चीनी हैं। गुआन सोंगड़ी ने कांपती आवाज में पूछा। आकाश ने उसे कोई उत्तर नहीं दिया और उसे घूरता रहा। गुआन सोंगड़ी के चाचा ने समझदारी से आकाश को वह केस सौंपा जिसमें अर्थ फ्लेम पिस्तौल था। क्या आपके पास जीवित रहने का अपना विशेष तरीका नहीं है? आपको कामयाबी मिले। आकाश ने गुआन सोंगड़ी के कंधे को थपथपाया और फेंघे माउंटेन सिटी को देखने के लिए हाथ हिलाया। यह अब एक शहर नहीं था। शहर, नदी और जंगल शार्कमैन से भरे हुए थे। जीवित रहने का उनका विशेष तरीका। गुआन सोंगड़ी जमीन पर गिर गया क्योंकि उसकी ताकत खत्म हो गई थी। जब तक वह एक निषिद्ध जादूगर न हो, उसके बचने का कोई रास्ता नहीं था। आकाश और उसका दल अब और समय बर्बाद नहीं कर सकता था। शार्कमैन सरदार अविश्वसनीय रूप से मजबूत था। इसने एक बार ब्लैक टोटेम सांप को एक बार में ही काटकर घायल कर दिया था। यदि हांगजो के प्रभावशाली संसाधन नहीं होते तो शहर का अंत लान्यांग की तरह ही हो गया होता। छह लोगों ने जगह छोड़ने के लिए अर्थ फ्लेम पिस्टल को सुरक्षित करने के बाद टेलीपोर्टेशन पोर्टल में कदम रखा। टेलीपोर्टेशन पोर्टल के लिए दो उपलब्ध स्लॉट बचे थे। नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के सदस्य एक दूसरे की ओर घूरकर देखने लगे क्योंकि उन्होंने अचानक खुद को बैटल रॉयल के खेल में पाया। उनके नेता ने केवल आठ लोगों को जीवित छोड़ देने की योजना बनाई थी। परिणामस्वरूप नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के सदस्य अपने बीच की मित्रता की कम परवाह नहीं कर सके। संकट के समय में कठोर कदम आवश्यक थे।
मैजिक फॉर्मेशन ने आकाश और उसके दल को 60 किलोमीटर दूर टेलीपोर्ट किया। वे लान्यांग से काफ़ी दूरी पर थे। उन्होंने लैन्यांग को भयानक स्थिति में छोड़ दिया। शासक स्तर के शार्कमैन जानवर शहर के करीब घूम रहे थे। एक शार्कमैन सरदार एक विशाल पर्वत की तरह शहर के ऊपर मंडरा रहा था। उनके शरीर सभी उच्च घनत्व वाली धातु की तरह मज़बूत थे। उनका मांस पहाड़ों को तोड़ने के लिए काफ़ी कठोर था। वे गुस्से में उन इंसानों की तलाश कर रहे थे जिन्होंने अर्थ फ्लेम पिस्तौल चुरा लिया था। यह अनुमान लगाना आसान था कि जब शार्कमैन ने आखिरकार फेंघे माउंटेन सिटी के नर्सरी होम को घेर लिया तो नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के सदस्यों पर क्या गुजरी होगी। मुझे आश्चर्य है कि क्या अन्य बचे लोग भागने में सफल रहे हैं, मुबाई ने चिंतित होकर ज़ोर से सोचा। लैन्यांग के एक होटल में कुछ बचे हुए लोग बचे थे। उसे नहीं पता था कि जब शार्कमैन फेंघे माउंटेन सिटी की ओर बढ़ रहे थे तो वे भाग निकले थे या नहीं। यदि वे सही समय पर नहीं निकले होते तो शहर में उनके जीवित रहने की संभावना बेहद कम थी। अब जीवित बचे लोगों की मदद के लिए आकाश और उसका दल कुछ नहीं कर सका। लिंगलिंग ने उनके स्थान की जाँच करने के बाद कहा, अब हम फैनक्सियू पर्वत के करीब हैं, हमें पहले वहाँ जाना चाहिए। काफ़ी रात हो चुकी थी। समूह को उनके चारों ओर अनियमित पहाड़ और घने पेड़ दिखाई दे रहे थे। लिंगलिंग ने त्वरित जाँच की। यदि उन्हें जादुई शहर वापस जाना होता तो उन्हें बहुत लंबी दूरी तय करनी पड़ती। हालाँकि यदि वे दक्षिण की ओर जाते तो वे लगभग 400 किलोमीटर की यात्रा करने के बाद फैनक्सियू पर्वत के बाहरी इलाके में पहुँच जाते। अर्थ फ्लेम पिस्टल अत्यंत मूल्यवान था। उन्हें इसे सरकार और सेना को सौंपना पड़ा। उनका सबसे अच्छा कदम पहले फिनियो शहर जाना और मदद मांगना था। ज़रूर चलो फैनक्सियू पर्वत पर चलें, आकाश ने सिर हिलाया। वे इस क्षेत्र में अपने स्वागत से अधिक रुकने का जोखिम नहीं उठा सकते थे। शार्कमैन को कम नहीं आका जाना चाहिए। उनके समूह में ब्लैक टोटेम स्नेक के समकक्ष जीव भी थे। छोटी स्पेस मैजिक फॉर्मेशन स्पष्ट रूप से उनके लिए शार्कमैन को हिला देने के लिए पर्याप्त नहीं थी। शार्कमैन सरदार के लिए 60 किलोमीटर की दूरी इतनी दूर नहीं मानी जाती थी। शार्कमैन के बीच शक्तिशाली अस्तित्व अब तक स्पेस मैजिक फॉर्मेशन द्वारा छोड़े गए निशान का अनुसरण कर रहा होगा। जैसे ही वे जाने वाले थे, अचानक अंधेरे आकाश में बिजली के बड़े बड़े बोल्ट दिखाई देने लगे। बिजली के बोल्ट बादलों में उड़ गए और आकाश और उसके दल के चारों ओर बिखर गए, जैसे थंडर के देवता ने पहाड़ में बिजली का झंडा गाड़ दिया हो। एक सुपर बिजली जादू आकाश हांफने लगा। उसने जल्दी से इधर उधर देखा। ज़ाहिर तौर पर यह कोई सामान्य बिजली का जादू नहीं था। इसे एक विशेष विधि से कई बार बड़ा किया गया, जिससे यह सामान्य लाइटनिंग पनिशमेंट फॉर्मेशन से अधिक मज़बूत हो गया। सवाल यह था कि ऐसा चौंकाने वाला सुपर लाइटनिंग स्पेल कहीं से भी क्यों प्रकट होगा? ऐसा महसूस हुआ जैसे लाइटनिंग मैजेस की एक टुकड़ी लंबे समय से उन पर घात लगाकर हमला करने की प्रतीक्षा कर रही थी। क्या हो रहा है? झाओ मन्यन चिल्लाया। हवा में जली हुई गंध फैली हुई थी। बिजली के बोल्ट अविश्वसनीय रूप से तेज थे। समूह ने लाइटनिंग पनिशमेंट फॉर्मेशन को छोड़ने की कोशिश की, लेकिन वे बिजली की अभेद्य दीवारों से टकरा गए। यह एक शक्तिशाली जादुई संरचना है।
यह घात है, आकाश ने उन्हें गंभीर चेतावनी दी। आकाश एक बिजली जादूगर था। वह जानता था कि बिजली के जादूगर के लिए बाहरी मदद के बिना इतनी शक्तिशाली जादुई संरचना स्थापित करना असंभव था। जादू की संरचना पहले से ही झूमेंग द्वारा अतीत में ब्लैक टोटेम सांप पर इस्तेमाल की गई संरचना से अधिक मज़बूत थी। बैंगनी लाल बालों वाला एक आदमी छाया से बाहर आया। हाँ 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 कुनोय यंगेल, मेरे लिए खजाना ढूँढने के लिए धन्यवाद। मैं झाओ जिंग आपके लिए लंबे समय से इंतज़ार कर रहा हूँ। तुम लोग कौन हो? उस आदमी के बाल झाड़ू की तरह सीधे थे और उसका चेहरा पतला पीला था। उसकी आँखें चील की तरह तेज थीं और ठंडी मुस्कुराहट के साथ टिमटिमा रही थीं। आप उत्तरी पवित्र भालू नहीं हैं। वह आदमी एक पल के लिए चौंका, फिर ज़ोर से हंसने लगा। उसकी हँसी अजीब लग रही थी, जैसे किसी के खांसने की आवाज़ हो। यह तीखा और कष्टप्रद था, जिसमें मज़ाक का एक मज़बूत संकेत था। तो तुम रेशम के कीड़े थे। दिलचस्प, कितना दिलचस्प। मैंने सोचा कि मैं उन उत्तरी पवित्र भालू बच्चों के पीछे जा रहा था, लेकिन अगर आप उन्हें बाहर निकालने में कामयाब रहे तो इसका मतलब है कि आपको उनसे अधिक दिलचस्प होना चाहिए। वह आदमी चिल्लाया। आकाश का चेहरा काला पड़ गया। यह पता चला कि पीछे वास्तव में एक ओरियोल उनका इंतज़ार कर रहा था। उन्होंने सोचा कि उत्तरी पवित्र भालू को लूटकर वे पहले से ही गंदे हो गए हैं, लेकिन एक गंदे आदमी ने एक जादुई संरचना स्थापित की थी और टेलीपोर्टेशन पोर्टल के दूसरे छोर पर उनका इंतज़ार कर रहा था। आकाश को नॉर्दर्न सेक्रेड बियर्स के लिए खेद महसूस हुआ। भले ही वे टेलीपोर्टेशन पोर्टल से भागने में सफल हो जाते, फिर भी अंत में उनकी मृत्यु हो जाती। इससे केवल यह पता चला कि अर्थ फ्लेम पिस्टल कितना मूल्यवान था। हर कोई इस पर अपना हाथ डालना चाहता था। लिंगलिंग ने निष्कर्ष निकाला, उत्तरी सेक्रेड बियर्स में एक जासूस ने उनकी भागने की योजना को लीक कर दिया होगा, जिससे इस व्यक्ति को टेलीपोर्टेशन पोर्टल के दूसरी तरफ़ जाल स्थापित करने की अनुमति मिल गई होगी। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है, यह देखते हुए कि उनके संगठन में अनुशासन और नैतिकता का अभाव है। व्यक्तिगत हितों से अलग होने से पहले यह केवल समय की बात थी, मुबाई ने शुष्कता से सहमति व्यक्त की। वह मानव स्वभाव से भलीभांति परिचित थे। अभी चर्चा का समय नहीं है, यह आदमी प्रबल शत्रु है। हमें सावधान रहना होगा, झाओ मान्यन ने गंभीर होते हुए उन्हें टोक दिया। बूढ़ा झाओ, क्या आप उसे जानते हैं? आकाश ने कुछ नोटिस किया। वह झाओ कबीले से है। मैं उनसे पहले कभी नहीं मिला, लेकिन मैंने उनकी बदनाम प्रतिष्ठा के बारे में लंबे समय से सुना है। कई नामी संस्थाएँ उनसे डरती हैं। मेरे पिता ने पहले उसका उल्लेख किया था। उन्होंने कहा कि अगर यह झाओ जिंग खुद को सही रास्ते पर समर्पित करने के लिए तैयार होता तो वह आसानी से एक निषिद्ध जादूगर बन जाता। झाओ मान्यन ने उन सभी को सूचित किया। झाओ कबीला मुख्य रूप से अपनी संपत्ति के लिए प्रसिद्ध था। हालाँकि परिवार में अभी भी कुछ शक्तिशाली जादूगर थे, जिनसे दुनिया भर के कई संगठन सावधान थे। यह झाओ जिंग उनमें से एक था। अपने चारों तत्वों के सुपर लेवल के शिखर पर पहुँचने के बाद वह देशों के बीच यात्रा कर रहे थे। वह किसी की भी आँख में धूल झोंकने वाले को मार डालता था। वह शक्तिशाली जादूगरों को चुनौती दे रहा था जिनकी बड़ी प्रतिष्ठा थी, लेकिन अगर वह लड़ाई से संतुष्ट नहीं होता तो वह अपने विरोधियों को यातना देता था। झाओ जिंग द्वारा छोड़ी गई गड़बड़ियों को निपटाने के लिए झाओ परिवार ने बहुत सारा पैसा खर्च किया था। उसके सभी चार तत्व सुपर लेवल के शिखर पर पहुँच गए हैं, आकाश ने दोहराया। मम्मा, मेरा मानना है कि कई साल हो गए हैं।
कोई आश्चर्य नहीं कि वह उत्तरी पवित्र भालू को अकेले लेने की योजना बना रहा था। वह काफी आश्वस्त है। जियांग शाओक्सू ने धीरे से सिर हिलाया। मैं लाइटनिंग पनिशमेंट फॉर्मेशन से छुटकारा पाने का एक रास्ता ढूंढूंगा। आप सभी को अपनी ऊर्जा बनाए रखनी चाहिए और सुपर लाइटनिंग स्पेल को खुद पर हावी नहीं होने देना चाहिए, आकाश ने उन्हें याद दिलाया। बिजली की सजा संरचना के माध्यम से गड़गड़ाहट जारी रही जिसने पूरे पहाड़ को ढक लिया था। ऐसा महसूस हो रहा था मानो कोई ढोल लगातार उनके ऊपर बज रहा हो। प्रत्येक ढोल ने उन्हें ऐसा महसूस कराया जैसे उन्हें बिजली का झटका लगा हो। आवाज और झटके लगातार उनके शरीर को नुकसान पहुंचा रहे थे। लगातार बिजली का झटका एक मजबूत चट्टान की आंतरिक संरचना को नुकसान पहुंचा सकता है। यह धीरे धीरे उनकी हड्डियों को ढीला कर देगा, उनकी मांसपेशियों को फाड़ देगा और उनके अंगों को चकनाचूर कर देगा। बिजली को उनके शरीर को नुकसान पहुंचाने से रोकने के लिए उन्हें लगातार अपनी ऊर्जा पर ध्यान केंद्रित करना था और गरजती बिजली का विरोध करना था। आकाश तेजी से गड़गड़ाहट की आदत का आदी हो गया था। वह बिजली के जादू को अवशोषित करने के लिए लाइटनिंग एक्यूपंक्चर पॉइंट्स का उपयोग करने जा रहा था, जब झाओ जिंग अचानक मैजिक फॉर्मेशन में कूद गया और सीधे लिंगलिंग की ओर बढ़ गया, जिसने अर्थ फ्लेम पिस्तौल पकड़ रखा था। लिंगलिंग ने अर्थ फ्लेम पिस्टल के कंटेनर को अपने स्पेस ब्रेसलेट के अंदर रखा था, लेकिन झाओ जिंग को किसी तरह पता था कि यह कहाँ था। उसकी आंखें उत्तेजना से छलक रही थीं। छोटी लड़की, मुझे अपनी छोटी बाह काटने के लिए मजबूर मत करो, झाओ जिंग ने उसे धमकी दी। लिंगलिंग तुरंत पीछे हट गया। मोबाई और जियांग शाओक्सू उसके सामने आए। झाओ जिंग ने अपने हाथ आगे बढ़ाए। बिजली के बोल्ट आकाश में तीव्रता से टिमटिमा रहे थे और आकाश में उड़ने वाला एक भूतिया जहाज बन गया। पूरा जहाज बिजली से बना था, जो एक शानदार प्रदर्शन में अंधेरे धुंध में घूम रहा था। एक भूतिया जहाज झाओ जिंग के असामान्य बिजली के जादू से आकाश चकित रह गया। बिजली से बना भूत जहाज अंततः जमीन पर गिर गया और आसपास की एक दर्जन से अधिक पहाड़ियों को टुकड़ों में तोड़ दिया। कुछ ही देर पहले हर जगह पहाड़ और जंगल थे, लेकिन जब लाइटनिंग गोस्ट जहाज जमीन पर गिरा तो पूरा क्षेत्र समतल हो गया। हवा में धूल छाई रही, मानो भयानक बिजली के जादू ने प्रकृति की व्यवस्था को भी बाधित कर दिया हो। झाओ जिंग की ताकत से समूह पूरी तरह से हैरान था। शक्तिशाली गोस्ट शिप ने उन्हें दुख में छोड़ दिया था। झाओ मन्यन समूह की ढाल थी। उसने तुरंत जल प्रार्थना के मोतियों को निकाल लिया और उन्हें बैक्सिया की सील से भर दिया। उसने अपनी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए हर संभव प्रयास किया था, लेकिन अंत में उसके हाथों से खून बह रहा था। इस दुनिया में ऐसे बहुत से लोग नहीं थे जो झाओ मान्यन को चोट पहुंचा सकें। जब उसने अपने हाथों की भयानक हालत देखी तो उसकी आंखें क्रोध से जल उठीं। इस झाओ जिंग ने स्पष्ट रूप से सीमा पार कर ली थी। वह केवल अर्थ फ्लेम पिस्टल के पीछे था। इसके लिए उसे उन्हें मारने की कोई आवश्यकता नहीं थी, लेकिन वह जिन मंत्रों का उपयोग कर रहा था उससे पता चलता है कि उसका स्पष्ट रूप से उनके जीवन को बख्शने का कोई इरादा नहीं था। तीस टीएस के मैं प्रभावित हूँ, जैसा कि उत्तरी पवित्र भालू को बाहर निकालने वाले समूह से अपेक्षित था, झाओ जिंग ने उनका मजाक उड़ाया। वह झाओ मान्यन से नजर हटाए बिना जादुई संरचना के किनारे पर पीछे हट गया। उन्होंने कहा, दुर्भाग्य से दुनिया कभी निष्पक्ष नहीं होती। आपने अपने पास मौजूद हर चीज का उपयोग कर लिया है और मान लिया है कि आप मृत्यु से बच गए हैं, लेकिन यह केवल शुरुआत है।
झाओ जिंग ने शक्तिशाली मंत्रों के साथ झाओ मान्यन को निशाना बनाना जारी रखा। एक क्षण पहले जब सब कुछ ज़मीन पर धराशायी हो गया था, तब बने धूल के बादल से बाहर निकलती मोटी और लचीली लताएँ। यदि कोई ऊपर से नीचे देख रहा होता तो उसे ज़मीन से लताएँ निकलती और तेज़ी से ऊपर की ओर बढ़ती हुई दिखाई देती। वे आपस में गुंथते रहे, मोटे और लंबे होते गए। लताएँ अंततः एक पहाड़ी के आकार तक बढ़ गईं। एक विशाल पंजा उसके शीर्ष से बाहर निकला और झाओ मान्यन और अन्य लोगों पर पटक दिया। दुष्ट लताएँ पहाड़ की तरह ज़मीन से उभर आई थीं और विशाल पंजों में बदल गईं जो विनाशकारी विनाश ला सकती थीं। झाओ मन्यन के पास कुल तेरह जल प्रार्थना मोती थे। उनके द्वारा परिष्कृत प्रत्येक जल प्रार्थना मनका ने उनके जल जादू की सुरक्षा को मज़बूत किया था। तेरह मन के वुकू की सीमा थे। तेरह जल प्रार्थना मोतियों ने मृत व्यक्ति को एक ठोस सुरक्षा प्रदान की थी। हालाँकि, जब विशाल पंजा झाओ मान्यन पर गिरा तो तेरह जल प्रार्थना मोती टुकड़े टुकड़े हो गए, जबकि प्रभाव ने उसे ज़मीन में गहराई तक गिरा दिया। बूढ़ा झाओ झाओ मान्यन की स्थिति का निरीक्षण करने के लिए म्यू बाई तुरंत छेद में कूद गई। झाओ मन्यन ज़मीन पर लेट गया। वह वापस अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए संघर्ष कर रहा था। म्यू बाई ने उसकी मदद की और देखा कि झाओ मान्यन का मुँह खून से भरा हुआ था, लेकिन फिर भी उसका चेहरा गुस्से से भी भरा हुआ था। वह आदमी हास्यास्पद रूप से मज़बूत है, झाओ मान्यन को खांसी हुई। चिंता मत करो, एक बार जब आकाश लाइटनिंग पनिशमेंट फॉर्मेशन की देखभाल कर लेता है तो कोई रास्ता नहीं है कि हम में से बहुत से लोग उससे हार जाएँ। मुबाई ने झाओ मन्यन को गड्ढे से बाहर निकाला। जब जियांग शॉक्सू ने देखा कि झाओ मान्यन की चोटें कितनी गंभीर थीं तो वह हांफने लगी। यहाँ तक कि झाओ मान्यन जैसा रक्षात्मक जादूगर भी दुश्मन के मंत्रों का सामना नहीं कर सका। मैं उसे कुछ देर के लिए रोक कर रखूँगा। मेरे लिए उसकी देखभाल करो, मुबाई आगे बढ़ी। उसने आइस ब्रश को कसकर पकड़ रखा था और उसका आइस पैलेट उसके दाहिने हाथ के ऊपर तैर रहा था। हवा ठंडी होने लगी। भयानक बिजली के झटके, जो दुष्ट ड्रैगन की तरह हवा में चमक रहे थे, थोड़ा कम हो गए क्योंकि आसमान से बर्फ़ गिरनी शुरू हो गई। पूरा इलाका सफ़ेद हो गया था। चांदनी की रोशनी ने उसमें ठंडक का पुट भी मिला दिया। प्रभावशाली बर्फ़ का जादू, इसने मेरे बिजली के मंत्रों को कमज़ोर कर दिया है, झाओ जिंग ने बिना किसी चिंता के कहा। बर्फ़ के सैनिक म्यू बाई की आभा काफ़ी बदल गई थी। उसने आइस ब्रश को उस तलवार की तरह पकड़ रखा था, जिसका उपयोग एक जनरल द्वारा तीन हज़ार विशिष्ट सैनिकों की कमान संभालने के लिए किया जाता था। ठंड हवा में बेतहाशा नाच रही थी। ज़मीन पर गिरती सफ़ेद बर्फ़ किसी तरह एक घातक आभा दे रही थी। बर्फ़ के कवच में सैनिक एक ऐसी सेना की तरह ज़मीन से उठे जो बर्फ़ से ढके देश की सीमाओं पर अपनी मृत्यु तक लड़ी हो। वे दुश्मन से लड़ने के लिए फिर से जीवित हो उठे थे। बर्फ़ सैनिकों और घोड़ों में बदल रही थी। न्यूबाई ने आइस ब्रश के साथ एक पूरी सेना तैयार की थी। उसने सिपाहियों को अपना आदेश दिया। जैसे ही म्यूबाई ने झाओ जिंग पर आइस ब्रश का इशारा किया, वे निडर होकर आगे बढ़े। झाओ जिंग ने अपनी ठुड्डी को थोड़ा ऊपर उठाया क्योंकि उसने उस सेना का सामना किया जो उसकी ओर बढ़ रही थी। वह शांति से खतरनाक सेना की ओर बढ़ा। वहाँ इतने सारे बर्फ़ सैनिक थे कि ऐसा लग रहा था मानो पहाड़ से हिमस्खलन हो रहा है, जो उनके सामने के गाँवों, जंगलों और सड़कों को निगल रहा है।
झाओ जिंग आगे बढ़ते रहे। उसके द्वारा उठाए गए हर कदम पर उसके चारों ओर गहरा लाल प्रकाश प्रक्षेपित होता था, जो धीरे धीरे अनगिनत कृपाणों, तलवारों, कुल्हाड़ियों और भालों में बदल जाता था। घुमावदार कृपाण एक दर्जन मीटर से अधिक लंबे थे और आसानी से एक इमारत को आधा काट सकते थे। कुल्हाड़ियाँ अत्यंत तेज थीं, जैसे दिग्गजों के हथियार। तलवारों और भालों का आकार सामान्य था, लेकिन उनकी संख्या असीमित लग रही थी। वे तेजी से घूम रहे थे और खाली जगहों को भरने के लिए विशाल कृपाणों और कुल्हाड़ियों का चक्कर लगा रहे थे। जैसे ही झाओ जिंग आगे बढ़ रहा था और अधिक हथियार दिखाई दिए। प्रकाश के हजारों ब्लेड जल्द ही झाओ जिंग के पीछे मंडराने लगे। झाओ जिंग द्वारा तेजी से चिल्लाते हुए अपना हाथ लहराने के बाद मुबाई ने जो सेना अस्तित्व में लाई थी, उस पर वे उड़ गए। म्यूबाई द्वारा तैयार किए गए बर्फ सैनिकों की सुरक्षा उत्कृष्ट थी, लेकिन प्रकाश की धारें उन्हें आसानी से भेद गईं। ऐसा लग रहा था मानो बर्फ के सैनिक टोफू की तरह नरम हो। यहाँ तक कि सबसे कमजोर स्लैश भी उनके अंगों को काटने में सक्षम था। संयुक्त हथियारों के सेना के पार चले जाने के बाद एक भी सैनिक सुरक्षित नहीं बचा। ऐसा लग रहा था मानो हवा का तेज झोंका धान के खेत के पार चला गया हो और पीछे कुछ भी न छोड़ा हो। मुबाई के सैनिकों के साथ भी ऐसा ही हुआ था। ब्लेडों के बह जाने के बाद जो कुछ बचा था वह बर्फ के टुकड़े थे। उसकी सेना मृत होकर जमीन पर गिर पड़ी थी। मुबाई ने भौहें चढ़ा दी। सोल्जर्स ऑफ स्नो सबसे मजबूत चाल थी जिसमें उसने हाल ही में महारत हासिल की थी। इसे सबसे शक्तिशाली बर्फ मंत्रों में से एक माना जा सकता है, लेकिन यह उसके दुश्मन के हल्के जादू के सामने टिक नहीं सका। यह झाओ जिंग अविश्वसनीय रूप से मजबूत था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वह इतना साहसी था कि उसने अकेले ही यहाँ उत्तरी पवित्र भालुओं के लिए घात लगा लिया। उत्तरी पवित्र भालू दस मिनट से भी कम समय में मिटा दिए गए होंगे। मोबाई बस थोड़ी देर और आकाश ने आवाज लगाई। म्यूबाई ने सिर हिलाया। उसने आइस पैलेट को हवा में उछाल दिया। अपने उच्चतम बिंदु पर पहुंचने के बाद इसका विस्तार एक पर्वत के आकार तक हो गया। बर्फ का पहाड़ एक मजबूत सील के साथ जमीन पर गिर गया, जिससे आसपास का एक दर्जन किलोमीटर तक का क्षेत्र जम गया। झाओ जिन को पहाड़ के ठीक नीचे दबा दिया गया था। उसका शरीर भी बर्फ में ऐसे फंसा हुआ था जैसे सदियों से जमा हुआ हो। बर्फ सामान्य पहाड़ों से अधिक मोटी थी। जब मुबाई अपना काम कर रही थी, आकाश ने अंतः लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन पर कुछ नियंत्रण का दावा किया। क्षेत्र में बिजली जादू की एक मजबूत उपस्थिति जमा हो गई थी। जैसे ही आकाश ने अपने लाइटनिंग एक्यूपंक्चर पॉइंट्स को सक्रिय किया, बिजली का जादू समुद्र के तल में खाई की तरह उसमें समा गया। इससे दूसरों को लगातार होने वाले दर्द से तुरंत राहत मिल गई। बिजली की सजा संरचना की गड़गड़ाहट भयानक थी। ऐसा महसूस हुआ जैसे जब भी वे अपने जादू का प्रयोग कर रहे थे तो उनकी अपनी ऊर्जा उनके खिलाफ विद्रोह कर रही थी। झाओ मान्यन और म्यू बाई भी गंभीर रूप से प्रभावित हुए थे। लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन से उनके शरीर पहले से ही कमजोर हो रहे थे, जिसके परिणामस्वरूप जब वे शक्तिशाली मंत्रों का उपयोग कर रहे थे तो उन पर भारी बोझ पड़ रहा था। यह आंतरिक चोटों वाले एक मार्शल आर्टिस्ट की तरह था। हर बार जब वह अपनी आंतरिक शक्ति का उपयोग करने की कोशिश करता तो इससे उसकी चोटें और भी बदतर हो जाती। आइस पैलेट माउंटेन का उपयोग करने के बाद म्यू बाई ने मुंह से खून उगल दिया था। लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन उनके लिए वापस लड़ना मुश्किल बना रहा था। आकाश ने तुरंत दुश्मन से युद्ध नहीं किया, क्योंकि वह जानता था कि लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन से छुटकारा पाना ही लड़ाई जीतने की कुंजी है।
अगर वह इसे पहले नहीं निकालता तो लड़ाई बढ़ने के साथ स्थिति बिगड़ती चली जाती। उनके लाइटनिंग एक्यूपंक्चर पॉइंट्स ने हवा में मौजूद लाइटनिंग मैजिक को अवशोषित करना और लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन से बाहर निकलना जारी रखा। जादू उनके लाइटनिंग एक्यूपंक्चर पॉइंट्स में खींचा गया था क्योंकि उन्होंने धीरे धीरे इसे अपनी शक्ति में बदल दिया था। यह आकाश की लाइटनिंग सुपर पावर थी। बिजली तत्व से संबंधित सारी ऊर्जा उसकी ऊर्जा आपूर्ति बन जाएगी। पर्याप्त समय मिलने पर वह अपने शत्रु की जादुई संरचना को भी अवशोषित कर सकता है। तोड़ना। आकाश ने अपनी ऊर्जा इकट्ठी की और आकाश में बिजली की सजा देने वाले ड्रमों पर एक मुक्का मारा। मुक्का बादलों में उड़ गया और जब यह ड्रमों से टकराया तो भारी विस्फोट हुआ। एक जोरदार धमाके से आसमान हिल गया। सभी दिशाओं में बिजली के जादू का एक बड़ा उछाल जारी करने से पहले बैंगनी बिजली का गोला फट गया। रात का आकाश तुरंत जगमगा उठा। विस्फोट काफ़ी दूर तक फैल गया और दूर के आकाश में प्रकाश फैल गया। देखना, लिंगलिंग ने लैनयांग की दिशा में इशारा किया, जहाँ बादल अभी भी सफ़ेद थे। एक विशाल आकृति बादलों के बीच से आकाश में तैर रही थी, जैसे वे एक विशाल भूरा समुद्र हों। यह सीधे उन पर जा रहा था। विस्फोट की रोशनी ने उसके कठोर खोल को चमका दिया और उसे और भी अधिक डरावना बना दिया। यह समुद्र में रहने वाले किसी जीव के बजाय किसी अंतरिक्ष यान जैसा लग रहा था। यह मानव सभ्यता के विरुद्ध युद्ध छेड़ने आया था। यह शार्कमैन सरदार है, जियांग शाओक्सू चिल्लाया। शार्कमैन सरदार ने उन्हें तब पकड़ लिया था जब वे यहाँ मंटिस सिकाड़ा का पीछा करते हैं, पीछे के ओरियोल से अनजान का खेल खेल रहे थे। उन्होंने सोचा कि लैनयांग छोड़ने के बाद उन्होंने पहले ही अर्थ फ्लेम पिस्टल सुरक्षित कर लिया है, लेकिन शार्कमैन सरदार का उन्हें जाने देने का कोई इरादा नहीं था। फैनक्सियो पर्वत तक पहुँचने से पहले आकाश और उसके दल को रोकने में कोई परेशानी नहीं हुई। यह परेशानी वाली बात है। ये समुद्री राक्षस कभी नहीं जानते कि कब हार माननी है। यहाँ मेरा बहुत अधिक समय बर्बाद करना आपकी गलती है। यदि आप पृथ्वी ज्वाला स्त्री केसर को सौंप दें तो क्या हम ठीक नहीं होंगे? झाओ जिनकी चिढ़ी हुई आवाज़ बर्फ़ के पहाड़ से आई। वह किसी तरह बर्फ़ से छूटकर बाहर आया था। वह पहाड़ पर सुरक्षित खड़ा था। उसकी अभिव्यक्ति पहले की तुलना में अधिक गहरी थी। इसे सौंप दो और तुम कम से कम इस जगह को जीवित छोड़ सकते हो, झाओ जिन ने आकाश से मांग की। शार्कमैन सरदार ब्लैक टोटेम स्नेक के समकक्ष एक सर्वोच्च शासक था। यहाँ तक कि झाओ जिन का भी इतने शक्तिशाली प्राणी से कोई मुकाबला नहीं था। उसके असहज स्वर ने संकेत दिया कि वह शार्कमैन सरदार का सामना नहीं करना चाहता था। वह अपने स्तर के प्राणी से लड़ते हुए एक पल में मर सकता है। आकाश आगे बढ़ा और झाओ जिंग को देखने लगा। आओ हम सब एक साथ मरें। यह स्वर्ग पर निर्भर है कि अंत में पृथ्वी ज्वाला स्त्री केसर किसे मिलेगा। आकाश के चेहरे पर कोई भाव नहीं था, जैसे स्थिति उसके नियंत्रण में हो। लेकिन सच तो यह था कि वह बेहद घबराया हुआ था। शार्कमैन सरदार ने ब्लैक टोटेम सांप को भी काट लिया था। एक बार जब प्राणी उनके करीब आ गया तो उनमें से बहुत से लोग उससे बच नहीं पाए। आकाश अभी भी इतना मज़बूत नहीं था कि एक सर्वोच्च शासक से मुकाबला कर सके। समस्या यह थी कि झाओ जिंग स्पष्ट रूप से उन्हें इतनी आसानी से जाने नहीं दे रहा था। वे पृथ्वी ज्वाला स्त्री केसर को कभी नहीं सौंपेंगे। झाओ जिंग देश के लिए योगदान देने वालों में से नहीं थे।
यहाँ तक कि झाओ मान्यन ने भी कहा था कि वह एक बेवकूफ़ के अलावा कुछ नहीं था। क्या तुम्हें लगता है कि शार्कमैन सरदार के आने से पहले मैं तुम्हें बाहर नहीं ले जा सकता? मैं पहले तुम्हें मार डालूँगा और उस जवान औरत की गर्दन मरोड़ दूँगा, झाओ जिन ने गुर्राया। शार्कमैन सरदार का आगमन सभी पर भारी दबाव डाल रहा था। हालाँकि यह अभी भी कई दर्जन किलोमीटर दूर था, सभी को ऐसा लग रहा था जैसे उनका दम घुटने वाला है, जैसे कि उनके ऊपर कोई बड़ी छाया मंडरा रही हो। झाओ जिन को भी उम्मीद नहीं थी कि ये लोग इतने दृढ़ होंगे। उसने झाओ मान्यन पर नज़र डाली, जिसे उसने घायल कर दिया था। उन्हें आश्चर्य हुआ कि झाओ मान्यन पहले ही अपनी चोटों से उबर चुके थे। झाओ जिन और भी अधिक चिंतित हो गए जब उन्होंने आकाश, मुबाई और झाओ मान्यन को दृढ़ चेहरों के साथ एक साथ खड़े देखा। पार्थेनन मंदिर का आशीर्वाद तत्व झाओ जिन को तुरंत एहसास हुआ कि जो महिला यूनिकॉर्न की सवारी कर रही थी उसने आशीर्वाद तत्व के साथ झाओ मान्यन को ठीक कर दिया था। जब मुबाई झाओ जिन से लड़ रही थी, तब जिनक्सिया ने झाओ मान्यन को ठीक करने के लिए हीलिंग और आशीर्वाद तत्वों का उपयोग किया था। उसने उन आंतरिक चोटों को भी ठीक किया था जो झाओ मन्यन को लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन से लगी थीं। वह अब बिल्कुल ठीक लग रहा था। जिनक्सिया ने झाओ मान्यन की चोटों का इलाज करने के बाद सभी पर प्रार्थना की रोशनी भी डाली थी, जिससे लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन से लगी चोटों को जल्दी से ठीक किया जा सके। म्यूबाई की हालत सबसे खराब मानी जा रही थी, लेकिन वह अब बिल्कुल ठीक थे। वह झाओ जिन को घूर रहा था, जैसे कि वह अभी भी उसके साथ कई दर्जन राउंड लड़ सकता है। झाओ जिन की अभिव्यक्ति गहरी हो गई। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि समूह में कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो उपचार और आशीर्वाद तत्वों में इतना अच्छा होगा। इसका मतलब था कि उसने जो लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन तैयार किया था और जो शक्तिशाली मंत्र उसने फैलाए थे, वे सब व्यर्थ थे। ये लोग पहले ही अपनी चोटों से पूरी तरह ठीक हो चुके थे। यदि महिला के पास केवल उपचार तत्व होता तो झाओ जिन इतना क्रोधित नहीं होता। हीलिंग एलिमेंट कुछ चोटों को ठीक नहीं कर सका, जिसमें किसी व्यक्ति के दिमाग और आत्मा को हुई आंतरिक क्षति भी शामिल है। हालाँकि आशीर्वाद तत्व अलग था। यह एक जादूगर की ऊर्जा की भरपाई कर सकता है और मन और आत्मा की आंतरिक चोटों को ठीक कर सकता है। आकाश, झाओ मन्यन और म्यू बाई ने भी अपना मन पूरी तरह से भर लिया था, जैसे कि वे कभी किसी लड़ाई में शामिल नहीं हुए हों। दूसरी ओर झाओ जिन ने पहले ही अपनी कुछ ऊर्जा खर्च कर दी थी। लाइटनिंग मैजिक फॉर्मेशन ने उसके अधिकांश लाइटनिंग मैजिक को खा लिया था। यदि वह एक और बिजली मंत्र का प्रयोग करता तो वह ज़ोर से हांफने लगता। तेज सोच। जिनक्सिया ने एक और आशीर्वाद मंत्र डाला और आकाश, मुबाई और झाओ मन्यन के कानों में एक जीवंत धुन बजाई। विशेष राग उनके आध्यात्मिक संसार की गति को बदलने में सक्षम था। वे अपने सितारों को अधिक तेज़ी से जोड़ने में सक्षम थे। उसके शीर्ष पर सितारों की अपनी चेतना प्रतीत होती थी। तिकड़ी को अब अपने सितारों पर नियंत्रण नहीं रखना था। वे आवश्यक पैटर्न और संरचनाएँ बनाने के लिए स्वयं से जुड़ेंगे। जादू की प्रबल उपस्थिति से भरा हुआ एक शानदार सितारा महल ज़मीन से उभरा। अरे बकवास, यह बहुत तेज है, झाओ मान्यन ने चिल्लाकर कहा। वे उन्नत मंत्रों की तरह ही सुपर मंत्र भी सहजता से डालने में सक्षम थे। हालाँकि भले ही उन्हें अब मानक स्टार महलों का निर्माण नहीं करना था, फिर भी उन्हें अपने मंत्रों में बहुत सारी ऊर्जा लगानी थी। स्टार महल विशाल भाप इंजनों की तरह मंत्रों को ऊर्जा प्रदान कर रहे थे।
यदि वे अपनी ऊर्जा से समझौता किए बिना तारा तारामंडल के निर्माण की गति से तारा महलों का निर्माण करने में सक्षम होते तो उन्हें अब उनसे अधिक उच्च साधना वाले जादूगरों से डरने की ज़रूरत नहीं होती। वे उनके समान स्तर के शासक स्तर के प्राणियों से भी मुकाबला कर सकते थे। जादू को प्रसारित करने की आवश्यकता हमेशा से ही मैजेस की एक बड़ी कमज़ोरी रही है। यदि वे किसी जादू को प्रसारित करने के लिए आवश्यक समय को कम कर सकते हैं तो वे बहुत अधिक शक्तिशाली होंगे, जब तक कि उनके पास पर्याप्त ऊर्जा है। आओ, देखो कि क्या तुम फिर से मेरी रक्षा को तोड़ सकते हो। मुझे अपना उपनाम आपके साथ बदलने में कोई आपत्ति नहीं है, झाओ मान्यन ने आत्मविश्वास से कहा। यदि सुरक्षा की दो परतें पर्याप्त नहीं होती तो वह तीन या चार परतें भी बनाता। उनके पास काफ़ी रक्षात्मक मंत्र थे। यदि वे अभी भी पर्याप्त नहीं थे तो उसे कुछ हिट लेने में कोई आपत्ति नहीं थी क्योंकि जिनक्सिया उनके साथ था। यहाँ तक कि अगर वह मर भी गया तो जिनक्सिया उसे पुनरुत्थान के मंत्र के साथ वापस जीवन में ला सकता है। आप दोनों का उपनाम पहले से ही एक ही है, मुबाई ने फुसफुसाते हुए कहा। झाओ मनियन ने म्यूबाई पर अपनी आँखें घुमाई। आखिर वह इतनी बातें क्यों कर रहा है? आकाश, जाओ अपना काम करो। मैं आपका ख्याल रखूँगा, झाओ मान्यन चिल्लाया। ठीक है, आकाश अब पूरी तरह से बिजली के गोले से ढका हुआ था, जो चमकीले तराजू की तरह उसके शरीर से चिपक गया था। ऐसा लग रहा था जैसे उसने पहाड़ के पार तेज़ी से दौड़ते हुए अपने कंधों पर बिजली का लबादा लपेट लिया हो। चूँकि उनके लाइटनिंग एक्यूपंक्चर पॉइंट सक्रिय हो गए थे, हर कदम पर उन्होंने सभी दिशाओं में हज़ारों बिजली के आर्क फैलाए, जिससे पूरा क्षेत्र भर गया। फ्लाइंग थंडर सनकेन ग्राउंड। आकाश सचमुच बिजली की गति से झाओ जिंग की ओर भागा, फिर हवा में उछल गया और ज़ोर से ज़मीन पर गिर पड़ा। आकाश पहले से ही हर कदम पर हज़ारों बिजली चमका रहा था, अकेले ही जब वह अपनी ताकत जमा करने के बाद ज़मीन पर गिर गया। उसने बिजली का सारा जादू अपने पैरों में समेट लिया था। प्रभाव ने कई बिजली ड्रैगन को बाहर भेज दिया। वे क्रोधित बैलों की तरह भूमि पर छा गए, बादलों में उड़ गए और आकाश में बिजली की चमक छोड़ी। झाओ जिंग अवाक रह गया। उन बिजली ड्रैगन को कम नहीं आका जाना चाहिए। वह सामान्य परिस्थितियों में उन्हें संभालने में सक्षम हो सकता है। वह कभी स्वीकार नहीं करेगा कि किसी का बिजली का जादू उससे अधिक मज़बूत था, लेकिन उसने उत्तरी पवित्र भालुओं को फंसाने के लिए बिजली की सजा संरचना की स्थापना के लिए अपने अधिकांश बिजली के जादू का उपयोग किया था। झाओ जिंग पीछे हट रहा था। उसके पास लड़ाई से पीछे हटने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, भले ही वह ऐसा करने के लिए तैयार नहीं था। प्रत्येक बिजली जादूगर कुछ हद तक चिड़चिड़ा था। झाओ जिंग ने पीछे हटते हुए आकाश को बुरी नज़र से देखा। न केवल उस गधे ने मेरी ऊर्जा को अवशोषित कर लिया, बल्कि उसने इसका इस्तेमाल मेरे खिलाफ भी किया। उसने वास्तव में इन युवा जादूगरों को कमतर आका था। झाओ जिंग के पास उत्कृष्ट बिजली प्रतिरोध था। बिजली के ड्रैगन की गुजरती मूछों ने केवल उसके कपड़ों को नुकसान पहुँचाया था। झाओ जिंग के कपड़ों में छेद के माध्यम से अजीब निशान दिखाई दे रहे थे, लेकिन वे आकाश के हमलों के कारण नहीं हुए थे। निशान अनियमित और अजीब थे और उसकी त्वचा पर रेंगते कीड़ों की तरह लग रहे थे।
जब म्यू बाई ने झाओ जिन के शरीर पर निशान देखे तो वह आश्चर्यचकित रह गई। झाओ जिन की अभिव्यक्ति डूब गई, जैसे वह नहीं चाहता था कि दूसरे उसके बदसूरत दाग देखें। मैं आप सभी को कुछ समय दूँगा। झाओ जिन ने समूह की ओर देखा और कहा, यह सोचने के लिए कि अगली बार जब आप मुझे देखेंगे तो आप मुझसे दया की भीख कैसे मांगेंगे। उसका शरीर धुंधला और फीका पड़ने लगा। ऐसा लग रहा था मानो कोहरा उसके चारों ओर लिपटा हुआ हो। धुंध जल्द ही हवा में गायब हो गई और उसे भी अपने साथ ले गई, क्योंकि उसने ज़मीन पर एक अजीब लाल अंकुर वाला पौधा छोड़ दिया। यह उस भूमि में जड़ जमा चुका था जो बिजली गिरने से झुलस गई थी। हालाँकि आकाश का रंग पौधे के समान लाल होना शुरू हो गया, जिसमें चंद्रमा और तारे भी शामिल थे। जैसे ही अजीब पौधा लहराया, रात के आकाश में लाल तारे कुछ अजीब बीजों की तरह गिरने लगे जिन्हें एक दुष्ट देवता सांसारिक दुनिया पर छिड़क रहा था। ज़मीन पर गिरने वाला हर बीज एक बड़ा भूकंप ला देगा। जैसे ही और तारे ज़मीन पर गिरे, ज़मीन दरकने लगी। हालाँकि पौधे को किसी तरह विनाश से पोषक तत्व प्राप्त हो रहे थे। वह धीरे धीरे एक ऊँचे पेड़ के आकार का हो गया। वह विचित्र पेड़ फिर से लहराने लगा। इसके फल क्षुद्रग्रहों की तरह ज़मीन पर गिरते रहे। आकाश और अन्य लोगों को ऐसा लगा जैसे वे इस समय एक छोटी सी दुनिया में हैं जो नष्ट होने वाली है। वे किसी भी क्षण रसातल में डूबकर मात्र धूल में बदल जाएँगे। अरे बकवास, यह कैसा जादू है? झाओ मान्यन ने शाप दिया। उसकी रक्षात्मक बाधाएँ ढह रही थीं। यह पहली बार था जब उन्होंने जादू के उच्चतम स्तर की ताकत देखी। शिलालेखों की दीवारें। जिनक्सिया ने तुरंत रेडियंस यूनिकॉर्न को झाओ मान्यन की मदद करने का आदेश दिया। रहस्यमय रून्स रेडियंस यूनिकॉर्न के चारों ओर तैरते रहे और समूह के चारों ओर रूनिक दीवारों के घेरे बनाए। प्रत्येक चमकता हुआ रून सुपर स्पेल का सामना कर सकता है। दीवारें सुपर जादूगरों के एक समूह के लगातार हमलों का भी सामना कर सकती थीं। हालाँकि जैसे जैसे यह अजीब पेड़ बढ़ता गया, इसके फलों से होने वाला विनाश और भी बदतर होता जा रहा था। दूरी में कुछ पहाड़ियाँ अपेक्षाकृत छोटे उल्कापिंडों से टकराकर चपटी हो गईं। हमें पेड़ काटना होगा, जियांग शाओक्सू चिल्लाई क्योंकि उसे एहसास हुआ कि उसे क्या करना है। मैं इसे करूँगा, आकाश बाहर ही था। वह गिरते उल्कापिंडों से बचने के लिए अंतरिक्ष तत्व का उपयोग कर रहा था। उल्कापिंडों की संख्या धीरे धीरे बढ़ती गई। टक्करों से भारी झटके महसूस हो रहे थे, जो एक दर्जन किलोमीटर दूर तक फैल रहे थे। आकाश झटके की लहरों को ऐसे झेल रहा था जैसे कोई नाव समुद्र के बीच में तूफ़ान के बीच अपना रास्ता बनाने की कोशिश कर रही हो। पेड़ अभी भी बढ़ रहा था और पहले ही कई सौ मीटर की ऊंचाई तक पहुँच चुका था। यह एक राक्षसी प्राचीन वृक्ष जैसा दिखता था। आकाश को आश्चर्य हुआ कि अगर यह बढ़ता रहा तो क्या यह और भी बड़े उल्कापिंडों को बुलाएगा। आकाश ने झाओ मनियन की सलाह को गंभीरता से नहीं लिया था जब उसने उन्हें चेतावनी दी थी कि उनका दुश्मन कितना मज़बूत है, लेकिन अब उसे एहसास हुआ कि झाओ जिन कितना हास्यास्पद रूप से मज़बूत था। उनका हर जादू दुनिया को हिला देने वाला था। छोटी लौ बेले, मुझे एक कुल्हाड़ी दो। आखिरकार आकाश ने सदमे की लहरों से पार पा लिया और अपने हाथ ऊपर उठा दिए। जलती हुई मेपल की पत्तियाँ आकाश की हथेलियों के ऊपर चक्कर लगाने लगीं और ज्वाला का एक विशाल स्तंभ आकाश में उठने के बाद तेज़ी से एक विशाल तलवार का आकार ले लिया। आकाश ने ऊपर देखा तो उसके हाथ में कुल्हाड़ी की जगह तलवार थी। उसे आश्चर्य हुआ कि लिटिल फ्लेम बेले तलवार और कुल्हाड़ी के बीच अंतर करने में कैसे विफल रही। ज़ाहिर तौर पर एक दुष्ट पेड़ को काटने के लिए कुल्हाड़ी अधिक उपयुक्त थी, लेकिन अब इसे बदलने के लिए बहुत देर हो चुकी थी।
एक ही कट के साथ दो खंड रुई गॉड तलवार। टीएल नोट रुई गॉड स्वॉर्ड एनीमे में एक हथियार है। आकाश को पता ही नहीं चला कि ये शब्द कहाँ से आए थे। जब वह पेड़ काट रहा था तो उसे बस यही कहने का मन हो रहा था। ज़ाहिर तौर पर इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन यह उसी तरह था जैसे टेनिस खिलाड़ी अपनी ताकत बढ़ाने के लिए गेंद को मारते समय चिल्लाते थे। आग का गोला उस दुष्ट पेड़ के शीर्ष से लेकर उसके तने और जड़ों तक चला गया। इसकी शेष शक्ति ज़मीन पर ज़बरदस्त प्रभाव के साथ गिरी। दुष्ट वृक्ष को आधा काट दिया गया। जलती तलवार ने पेड़ में भी आग लगा दी और उसे जलाकर राख कर दिया। पेड़ के मरते ही मौसम साफ़ हो गया। रात्रि के आकाश में चमकते चाँद के साथ तारे लटके रहे। उनमें अब भयानक लाल चमक नहीं थी, लेकिन परिदृश्य काफ़ी बदल गया था। आसपास की कई पहाड़ियों और छोटे पहाड़ों को घाटियों और खड्डों से बदल दिया गया। यहाँ तक कि ज़मीन के नीचे की गहरी परतें भी उजागर हो गईं। झाओ जिन कहा है, जियांग शाओक्सू अपने मानसिक तत्व के साथ झाओ जिन को नहीं ढूंढ सकी। वह भाग गया। वह हमें शार्कमैन को खाना खिलाने जा रहा था, लिंगलिंग ने कहा। म्यूबाई ने पलटकर देखा कि शार्कमैन सरदार उनसे एक दर्जन किलोमीटर से भी कम दूरी पर था। यह अभी सतह के बेहद करीब उड़ रहा था। जिन पहाड़ों के पास से वह गुजरा, वे उसकी प्रचंड शक्ति के कारण धूल में बदल रहे थे, भले ही उसने उन्हें छुआ तक नहीं। एक सर्वोच्च शासक के लिए सब कुछ बुलबुले के समान नाजुक था। यह देखने के बाद कि यह कितना मज़बूत था, समूह को बेचैनी महसूस हुई। हमें जाना चाहिए, जिनक्सिया ने चिल्लाकर कहा। जिनक्सिया ने जियांग शाओक्सू और लिंगलिंग को रेडियंस यूनिकॉर्न पर खींच लिया। वह हवा में उछला और एक इंद्रधनुषी पुल के साथ साथ चला जो रात के आकाश में अचानक फैल रहा था। आकाश ने भोर और शाम के अपने पंख बुलाए। वह रेडियंस यूनिकॉर्न से भी तेज था। उसने जल्द ही प्राणी को पकड़ लिया और उसे आगे ले गया। केवल झाओ मान्यन और म्यू बाई ही बचे थे। उन्होंने एक दूसरे की ओर देखा। म्यू बाई ने शून्य से एक बर्फ़ का बेड़ा बनाया और उस पर कूद पड़ी। बर्फ़ का बेड़ा अपने सामने की ज़मीन को बर्फ़ में तब्दील करते हुए आगे बढ़ गया। उसकी गति बढ़ती गई और वह तेज़ी से दूर चला गया। जब झाओ मन्यन ने दूसरों को गायब होते देखा तो उसके पास शब्द ही नहीं बचे थे। क्या बिल्ली है? क्या कठिन समय में किसी की सच्ची भावनाओं को देखने का उनका यही मतलब था? वे सभी अपने अपने साधन से भाग रहे थे। फीनियो मुख्यालय शहर के उत्तर में। फैनियाओ मुख्यालय शहर ने लैनयांग के दक्षिण में रहने वाले अधिकांश लोगों को अपने साथ ले लिया था, जिन्हें अपने घर छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था। उत्तरी शहर को विशेष रूप से उन शरणार्थियों को सौंपा गया था और इसकी आबादी पहले ही कई मिलियन तक पहुँच चुकी थी। यह अब एक प्रांतीय राजधानी के आकार के आसपास था। नॉर्थ सिटी का town hall Blue Wings Street पर स्थित था। दूर से यह एक मज़बूत विशाल किले जैसा दिखता था। यह न केवल पूरे शहर को देखने के लिए पर्याप्त लंबा था, बल्कि यह ट्विन गेट माउंटेन से परे तटरेखा और फैनक्सियू माउंटेन में नए बंदरगाह को भी देख सकता था। फैनक्सियू पर्वत उत्तरी शहर का हिस्सा था। फेनियाओ मुख्यालय शहर का पिछले कुछ वर्षों में तेज़ी से और लगातार विस्तार हुआ है।
अकेले उत्तरी शहर पुराने फेनियाओ शहर से पांच गुना बड़ा था। हालांकि फैनक्सियू पर्वत का अपनी भूमि से आगे विस्तार नहीं हुआ, क्योंकि फिनियाओ मुख्यालय शहर की सरकार ने निजी भूमि को और अधिक विस्तार करने की अनुमति नहीं दी थी। फैनक्सियू पर्वत वो शहर के आकार के आसपास था। इसकी जमीन भले ही सीमित थी, लेकिन यह सुव्यवस्थित और सुविधाओं से भरपूर थी। शुरुआती दिनों से ही चतुर निवेश और प्रबंधन ने फैनक्सियू माउंटेन को पश्चिम में पहाड़ों के करीब एक अच्छी तरह से बनाए गए छोटे शहर में बदल दिया था। उत्तरी शहर का सिटी हॉल फैनक्सियू पर्वत से लगभग चार किलोमीटर दूर था। वे दोनों उत्तरी शहर के एक ही जिले में एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित थे। आकाश और उसके दल के फैनक्सियू पर्वत पर पहुंचने से पहले झाओ जिन सिटी हॉल की ओर जा चुके थे। सिटी हॉल अब सैन्यीकृत हो गया था। इसके जादूगरों को उत्तरी शहर के जादूगर कहा जाता था। उन्होंने नॉर्थ सिटी के मेयर लिन कांग के अधीन काम किया। फिनियाओ मुख्यालय शहर के अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया गया था और उन्हें बदल दिया गया था। वही हुआ जो खतरा उन्मूलन रणनीति रद्द होने के बाद अध्यक्ष शाओ झेंग के साथ हुआ था। लिन कांग को इस साल ही नॉर्थ सिटी का मेयर नियुक्त किया गया था। वह पूरी तरह से उत्तरी शहर का प्रभारी था। झाओ जिंग ने काली लकड़ी से बनी एक लंबी मेज पर बैठे कार्यालय में प्रवेश किया। कमरा प्राचीन वस्तुओं और कुछ दीवार चित्रों से सजाया गया था। लंबी बाजू वाली शर्ट पहने एक आदमी कमरे में कुछ बना रहा था। झाओ जिंग कमरे में आए और उस आदमी के काम पर एक नजर डालने के बाद मजाक में घोषणा की, यह एक भयानक ड्राइंग है। पुरुषों, लड़के की जीभ में कील ठोंक दो, उस आदमी ने बिना सिर घुमाए उत्तर दिया। क्या मेयर अब मुझे इतना तुच्छ समझते हैं? मुझे वास्तव में अपने चाचा को एक छोटा सा सुझाव देना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या वह आपको पश्चिम में एक बंजर भूमि पर मेयर के रूप में नियुक्त कर सकते हैं। झाओ जिंग आगे बढ़े और लिन कांग की कार्यकारी चमड़े की कुर्सी पर बैठ गए। लिन कांग को तब आश्चर्य हुआ जब उन्हें पता चला कि उनका मेहमान झाओ जिंग था। वह मुस्कुराया और कहा, आह, यह मिस्टर झाओ है। मुझे हमेशा इससे नफरत रही है जब लोग कहते हैं कि मेरे चित्र बदसूरत हैं, लेकिन श्री झाओ एक अपवाद हैं। झाओ जिंग ने कहा, दिलचस्प बात है, मैं हाल ही में एक जादूगर से मिला जो आपकी तरह ही चित्रकारी करता है, लेकिन उसकी साधना कमजोर थी। ओह, अगर मौका मिले तो मुझे उनसे मिलना चाहिए। जब से मैंने आखिरी बार अपने जादू से चित्र बनाया है, तब से काफी समय हो गया है। तो मैं इस खुशी का श्रेय किसको दूं? मेरा मानना है कि मैं आपसे काफी परिचित हूं। मुझे नहीं लगता कि आप कभी भी उन चीजों पर अपना समय बर्बाद करते हैं जिनसे आपको कोई फायदा नहीं होगा, लिन कांग ने बताया। झाओ जिन ने कहा, जो कुछ मैं चाहता था वह फैनक्सियू माउंटेन के हाथों में आ गया है। आपका मतलब फैनक्सियू पर्वत से है जो कभी अपनी जगह नहीं जानता, लिन कांग ने पूछा। उन्होंने एक अर्थ फ्लेम पिस्तौल लिया है। मुझे पूरा यकीन है कि आप इस बात से अवगत हैं कि वर्तमान कठोर ठंड के मौसम में अर्थ फ्लेम पिस्तौल कितना महत्वपूर्ण है, यह देखते हुए कि आप कितने जानकार हैं, उच्च श्रेणी की तो बात ही छोड़ दें। इसकी ऊर्जा दूसरे शहर के निर्माण के लिए पर्याप्त से अधिक है। झाओ जिन ने अपनी मुट्ठी भींच ली। अर्थ फ्लेम पिस्टल पर दावा करने में असफल होकर उसने बहुत बड़ी गलती की थी। यह अमूल्य था, चाहे वे किसी भी युग में हों। यूरोप और अफ्रीका के कुछ देश इसे राष्ट्रीय खजाने के रूप में मान सकते हैं।
उसे हर कीमत पर इसे पाने का रास्ता खोजना था। क्या यह वास्तव में अग्नि तत्व का पृथ्वी पिस्तौल है? लिन कांग ने पूछा। उसकी आंखों में एक भावुक भाव था। जिसकी स्थिति जितनी ऊंची होती थी, वह अर्थ पिस्टल के मूल्य से उतना ही अधिक परिचित होता था। यदि वह अर्थ फ्लेम पिस्टल प्राप्त कर सके और इसे उत्तरी शहर के लिए गर्मी के स्रोत के रूप में उपयोग कर सके तो यह जल्द ही फेनियाओ मुख्यालय शहर की सच्ची राजधानी बन जाएगी। उन्हें आगामी चुनाव में फेनियाओ मुख्यालय शहर के सर्वोच्च नेता के रूप में भी चुना जा सकता है। फैनक्सियू माउंटेन वास्तव में मेरे लिए कोई खतरा नहीं है, लेकिन चूंकि यह कानूनी तौर पर फीनियाओ मुख्यालय शहर का हिस्सा है, इसलिए मुझे उन पर हाथ डालने के लिए एक उचित कारण की आवश्यकता है। क्या आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूं? मेरे माननीय महापौर झाओ जिन ने दुष्ट भाव से पूछा। एक छोटे फैनक्सियू माउंटेन ने प्रसिद्ध झाओ कबीले के खिलाफ जाने की हिम्मत कैसे की? शायद झाओ कबीला इन वर्षों में पैसा कमाने पर इतना अधिक ध्यान केंद्रित कर रहा था कि लोग भूल गए थे कि झाओ कबीले का अतीत में म्यू कबीले के साथ समान रूप से मिलान हुआ करता था। फैनक्सियू माउंटेन अपने लिए एक राष्ट्रीय खजाने का दावा करने की कोशिश कर रहा है। हमारे लिए इसे वापस लेना उचित है, लिन कांग स्पष्ट रूप से झाओ जिन के इरादों के बारे में जानते थे। जल्दी करो। आपके वरिष्ठों के कदम उठाने से पहले हमें अर्थ फ्लेम पिस्तौल को सुरक्षित करना होगा। एक बार जब हम इस पर अपना हाथ रख लेते हैं तो हम आसानी से स्थिति को नियंत्रित कर सकते हैं, झाओ जिन ने तुरंत कहा। मैं म्यू कबीले के कुछ लोगों को जानता हूं। मेरा मानना है कि फैनक्सियू माउंटेन को खंडहर होते देखकर वे बहुत खुश होंगे। मैं तुरंत उनसे संपर्क करूंगा। हाँ हाँ हाँ, फैनक्सियू माउंटेन, इतनी मूल्यवान चीज को पकड़कर रखना आपके लिए परेशानी खड़ी करने वाला है। आखिरकार मैं इसकी समृद्ध जमीनें अपने लिए ले सकता हूं, लिन कांग जोर से हंस पड़े। एक तीर से दो शिकार करने की बात। फैनक्सियू माउंटेन ने उत्तरी शहर के एक महत्वपूर्ण हिस्से पर अपनी निजी भूमि के रूप में कब्जा कर लिया। उनसे पहले के मेयर क्या कर रहे थे? वे फैनक्सियू पर्वत को रहने और बढ़ने की अनुमति क्यों देंगे? पूरा उत्तरी शहर उत्तरी शहर किले का माना जाता था। फैनक्सियू न्यू सिटी भी उसी की मानी जाती थी। फिनियाओ मुख्यालय शहर के अन्य नेता और काउंसिलमैन फैनक्सियू पर्वत का सम्मान कर सकते हैं क्योंकि यह शुरुआत से ही मौजूद था, लेकिन लिन कांग कभी भी परेशानी से नहीं डरते थे। वह लंबे समय से फैनक्सियू पर्वत को नष्ट करना चाहता था। उसे बस पहले आग शुरू करने के लिए किसी की जरूरत थी। झाओ जिंग अर्थ फ्लेम पिस्टल को फ्यूज के रूप में इस्तेमाल करते हुए फैनक्सियू माउंटेन के खिलाफ साजिश रच रहा था। लोगों को इकट्ठा करो और फैनक्सियू पर्वत की परिधि को सील कर दो। किसी को भी वहां से अंदर या बाहर जाने की इजाजत नहीं है। उन सभी को गिरफ्तार करें जो उनका अनुपालन नहीं करते हैं। उन लोगों के खिलाफ हिंसा की अनुमति है जो वापस लड़ने की कोशिश करते हैं, लिन कांग ने अपने सहयोगी शिविर को आदेश दिया। लिन कांग कभी भी कोई कदम उठाने से नहीं हिचकिचाते थे और वह हमेशा निर्दयी रहे थे। उसे फैनक्सियू न्यू सिटी पर कब्जा करने की सख्त जरूरत थी। मैं कुछ विश्वसनीय मददगार इकट्ठा करूंगा। हमें इसे यथाशीघ्र पूरा करना चाहिए, झाओ जिन ने उत्सुकता से कहा।